Hello and welcome dear students to Unacademy's J E E channel. यहाँ पर काफ़ी सारे बच्चे ज्वाइन कर चुके हैं and I can see that I made you wait, और कुछ बच्चे इस बात से खुश नहीं है लग रहा है। ओके, कोई दिक्कत नहीं बेटा, लेकिन यहाँ पर आप ये तो जानते ही हो कि अगर यहाँ पर हम थोड़ा सा लेट ज्वाइन कर रहे हैं तो फिर यहाँ पर हम और देर तक पढ़ के एक घंटा डेफिनेटली हमारी क्लास एक्सटेंड करते हैं, ठीक है। ऑलराइट, चलो तो यहाँ पर जो हमारा आज का Lecture है that would be lecture number five of straight lines. इसके पहले हमने बहुत सारी चीज़ें ऑलरेडी पढ़ी हुई हैं, है ना, लेकिन आज का जो यहाँ पे Lecture है काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि हम यहाँ पे स्टार्ट करेंगे आज पैरामेट्रिक इक्वेशन ऑफ लाइन, ठीक है। पैरामेट्रिक इक्वेशन ऑफ लाइन समझना जरूरी है क्योंकि इसके आगे आने वाले कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जिनका अंडरस्टैंडिंग पैरामेट्रिक के थ्रू ज्यादा अच्छे से आता है, ठीक है। ऑलराइट, तो आज का Lecture इसलिए आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। और बच्चों यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि हमारे जो सारे लेक्चर्स चल रहे हैं पूरे सीरीज में चल रहे हैं, जिनको हम अच्छे से प्लेलिस्ट में ऐड भी करते रहते हैं। तो आप अगर यहाँ पर नए स्टूडेंट हो तो आपने डेफिनेटली होम पेज पर जाके सारी प्लेलिस्ट को स्टडी करना चाहिए। अगर आपने कुछ मिस आउट कर दिया है तो वहाँ पर आपको उस चीज़ को अच्छे से समझने की ज़रूरत है, ठीक है। ऑलराइट, यहाँ पर आपको पूरा ही कंटेंट अच्छे से मिलेगा। I am teaching on this particular channel for all of you guys, है ना। यहाँ पर क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करना है हमें uh, सभी बच्चों को, ये हमारा मिशन है, ठीक है। I am Sameer Chincholikar, I have done my B Tech and M Tech from I I T Roorkee and I have more than ten years of teaching experience. और वैसा ही कुछ एक्सपीरियंस हमारी बाकी टीम मेंबर्स के साथ भी है। यहाँ पर जयंत सर जो हैं वो फिजिक्स के टीचर हैं और नमो सर भी फिजिक्स के टीचर्स हैं, दोनों ही अपने फील्ड में मास्टर हैं। बच्चे इनके बहुत ही बड़े फ़ैन हैं। और पारस सर की क्लास जस्ट एंड हुई है, आप समझ सकते हो यहाँ पर पारस सर जो है आपको तीनों ही टॉपिक्स पढ़ा रहे हैं केमिस्ट्री के, ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक एंड फिजिकल, ठीक है। बहुत ही कम टीचर्स हैं इंडिया में केमिस्ट्री के जो ये कर पाते हैं, ठीक है। He is definitely god of chemistry and I am the fourth teacher here and I teach mathematics, ठीक है। ऑलराइट, तो हमारी जो पूरी टीम है बच्चों आपकी मदद करने के लिए यहाँ पर मौजूद है। बस हम ये चाह रहे हैं कि आप भी उतने ही डिसिप्लिन के साथ में क्लासेस अटेंड करते रहो जितने डिसिप्लिन के साथ में हम यहाँ पर क्लासेस डिलीवर कर रहे हैं आपको, ठीक है। ऑलराइट, और क्या है बच्चों, आप कहां हमसे और ज्यादा कनेक्ट हो सकते हो? You can connect us on Telegram app also, जो एक कन्वर्सेशन के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा हमारे बीच में। uh, यहाँ पर जो ऐप है ये काफ़ी कुछ व्हाट्सएप जैसा ही है, लेकिन इसके ऊपर जो ग्रुप है काफ़ी ज़्यादा एजुकेशन फोकस्ड रहेगा, तो उसके अंदर डिस्कशन ज़्यादा बेटर हो पाते हैं और यहाँ पर ज़्यादा डिस्ट्रैक्शंस नहीं होते। व्हाट्सएप में जैसे बहुत ज़्यादा डिस्ट्रैक्शंस होते हैं, so there it is not preferred. तो आपको क्या करना है, टेलीग्राम ऐप अलग से डाउनलोड करना है। आप चाहे आईफोन पे हो चाहे आप एंड्रॉयड फ़ोन पे हो, आपको टेलीग्राम ऐप उसमें मिलेगा। और आपको क्या करना है, डाउनलोड करने के बाद अपने ब्राउजर को ओपन करना है। ब्राउजर भी आपके पास कोई सा भी हो सकता है, उससे फर्क नहीं पड़ता। ब्राउजर में आपको लिखना है tiny U R L dot com slash J E live chat. इसको अगर आप एंटर करते हो you will get permission to join the group where we all are present. वहां पे आपके साथ में बच्चों रेगुलर बेसिस पे नोट्स और भी सारे यहाँ पर कोट्स और काफ़ी चीज़ें शेयर होती रहती हैं और एक कनेक्टिविटी वाली फील आएगी आपको, which is very important, क्योंकि जब भी आप ऑनलाइन पढ़ाई करते हो it always gives you feel कि आप अकेले हो, ठीक है। वो फील अच्छी नहीं होती। हम सब आपके साथ में हैं, आपकी हेल्प करने के लिए यहाँ पर रेडी है। वो एक फील जो है, एक ग्रुप वाली जो फील है, वो इसके अंदर बहुत अच्छी होती है। आपको ज़्यादा कॉन्फिडेंस आएगा कि आपकी तैयारी बिल्कुल अच्छे तरीके से चल रही है और बाकी स्टूडेंट्स भी आपके ही तरह हैं जो ऑनलाइन मोड के थ्रू अपनी प्रिपरेशन करना चाह रहे हैं इतनी इंपॉर्टेंट jee mains और एडवांस के एग्जामिनेशंस की, ठीक है। ऑल राइट, और बच्चों क्या है, यहाँ पर आप हमसे और ज़्यादा पढ़ना अगर चाहते हो you can connect with us on Unacademy plus, क्योंकि वहाँ पर हमारे पास थोड़ा सा टाइम डेडिकेटेड थोड़ा सा ज़्यादा है, ठीक है, इसलिए वहाँ पर हमारे पास क्लासेस थोड़ी सी ज़्यादा हैं, हम ज़्यादा लेंथ में चीज़ों को डिस्कस कर पा रहे हैं। जहाँ पर हम मटेरियल देते हैं उस चीज़ का डाउट डिस्कशन होता है, बच्चे अपने रेफरेंस बुक अगर सॉल्व कर रहे हो तो उसका डाउट डिस्कशन होता है, और यहाँ पर वीकली और मंथली टेस्ट होते हैं बच्चों के। अदर देन this एक कॉमन टेस्ट सीरीज भी प्लस पर स्टार्ट हो चुकी है, ताकि आपके जितने भी बच्चे हैं उन सब का एक कॉमन रैंकिंग पता चल पाए हमें कि कौन बच्चा कैसा कर रहा है, ठीक है। इसकी ज़रूरत इसलिए है क्योंकि जो वीकली और मंथली टेस्ट बनते हैं वो तो हर एक एजुकेटर अपने बच्चों के लिए बनाता है, लेकिन यहाँ पर काफ़ी सारे एजुकेटर्स हैं, ठीक है। यहाँ पर इंडिया के टॉप एजुकेटर्स मौजूद हैं जो आपकी हेल्प करने के लिए रेडी हैं। अब हर एजुकेटर का आपको अलग से टेस्ट मिलेगा, लेकिन एक कॉमन टेस्ट भी है जिससे आपको सारे ही बैचेस में आप कैसा परफॉर्म कर रहे हो ओवरऑल उसका आइडिया लगता है। तो टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, एक बहुत ही अच्छा आइडिया आपको लगेगा कि आप कहाँ स्टैंड करते हो ऑफ ऑल the students, ठीक है। ऑलराइट, तो यहाँ पर बच्चों लॉन्ग टर्म कोर्सेज चल रहा है हमारे साथ में इवॉल्व और इमर्ज नाम से। अगर आप ये ज्वाइन करोगे you will definitely feel कि आपका प्रिपरेशन बिल्कुल सही चल रहा है। ऑल्दो यहाँ पर भी हम कंप्लीट चीज़ें कवर कर रहे हैं, जस्ट because वहाँ पर हम ज़्यादा टाइम डेडिकेट कर पा रहे हैं, इसलिए वहाँ पर चीज़ें थोड़ी सी ज़्यादा डिस्कस हो रही हैं, ऐसा मुझे लगता है। प्लस the interactive environment जो वहाँ पर प्रेजेंट है, interactive environment actually gives a better feel and better understanding of any concept that we study. Alright, तो करना क्या है, बस ऐप पे जाना है आपको, ऐप स्टोर में जाके डाउनलोड करो Unacademy's learning app which is one of the trending education apps in India, ठीक है। ऑलराइट, उसको अगर आप डाउनलोड करते हो वहां पर आपको काफ़ी सारे फीचर्स मिलेंगे, कुछ फ्री लेसन्स भी मिलेंगे, लेकिन आप कहां जाना चाहते हो, आप प्लस वाले सेक्शन में जाकर सब्सक्राइब करना चाहोगे I I T J E E section को, जहां पर आप हमसे लाइव पढ़ पाओगे सब्सक्रिप्शन लेने के बाद में। अब ये सब्सक्रिप्शन बच्चों लेने के लिए आपको कुछ कॉस्ट जरूर पे करना पड़ता है, लेकिन जो फैसिलिटीज यहाँ पर मिल रही है I guess उसके कंपेरिजन में ये प्राइस वाकई अनअकैडमी ने काफ़ी कम रखा हुआ है और आपको इसका फैसिलिटी का डेफिनेटली यूज़ करना चाहिए। आपको अगर और प्राइस रिड्यूस करनी है you can definitely use J E E live code, जो आपके यहाँ पर चैनल का कोड है, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी टीचर्स यहाँ पर आपको पढ़ा रहे हैं उनका ये कोड यूज़ करके आपको एक्स्ट्रा टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा और आपका यहाँ पर और आसान हो जाएगा प्लस ज्वाइन करना, ठीक है। ऑलराइट, तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन हम बार बार इसलिए देते हैं क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे तो यहाँ पर रेगुलरली ज्वाइन कर रहे हैं, उनको तो ये पता ही है, लेकिन हमारी फैमिली जो है यूट्यूब पर दिन ब दिन बढ़ रही है और काफ़ी सारे बच्चे हमें रेगुलरली ज्वाइन कर रहे हैं। For those students this is definitely important information. अगर वो प्लस ज्वाइन करना चाह रहे हैं then this is the right time. आप जितना डिले करोगे उतना ज़्यादा आपको यहाँ पर जो डिस्कशंस है, जो डी पी पी के डिस्कशंस है, वो आपको यहाँ पर बैकलॉग में जाएंगे और बैकलॉग कवर करने में कितना टाइम लगता है ये सारे बच्चों को पता है, ठीक है। ऑलराइट, चलो तो इसी के साथ स्टार्ट करते हैं बच्चों आज का जो हमारा मेजर डिस्कशन है which is related to parametric form of equation of line. Equation of line हमने काफी पहले डिस्कस किया था straight lines वाले चैप्टर में, शायद लेक्चर नंबर टू में हमने इक्वेशन ऑफ लाइन पढ़ना स्टार्ट किया है, ठीक है। ऑलराइट, लेकिन हमने एक फॉर्मेट छोड़ के रखा था which is parametric form, क्योंकि एक कनेक्टिविटी में लाना चाह रहा हूं। पैरामेट्रिक फॉर्मेट का यूज बेसिकली हम कहां करते हैं वो आज के लेक्चर में आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। It is quite different from the regular formats that we use, ठीक है। इसका जो बेसिक एप्लीकेशन है वो आपको समझाना है, वो आपको अलग तरीके से समझाना है, इसलिए मैं इसको एक अलग सेक्शन में पढ़ा रहा हूं। ऑल्दो टॉपिक क्या है, इक्वेशन ऑफ लाइन ही है, ठीक है। ऑलराइट, तो समझने की कोशिश करते हैं ये टॉपिक क्या है। अगर आपको ये समझ में आ जाता है तो आपको आगे वाले टॉपिक भी काफी अच्छे से समझ में आएंगे। तो हमारा पैरामेट्रिक इक्वेशन ऑफ लाइन जो है वो ऐसा कुछ दिखता है, x minus x one upon cos theta is equal to y minus y one upon sine theta is equal to r. दिखने में काफी सिंपल है, कैसे आया ये पता करने की कोशिश करते हैं, और क्या क्या है इसके अंदर टर्मिनोलॉजीज वो भी हमें पहले पता करनी होगी। तो आपको पैरामीट्रिक फॉर्म कब यूज करना चाहिए? जब आपके पास एक लाइन का इक्वेशन है, आपके पास ऑलरेडी एक लाइन का इक्वेशन है तो आपको पैरामीट्रिक फॉर्म यूज करना चाहिए। क्यों? क्योंकि आपको यह जरूरत पड़ेगी कि आपके पास उस लाइन के ऊपर एक दूसरा पॉइंट फाइंड करने की जरूरत पड़ेगी। आपके पास ऑलरेडी एक ब्लू लाइन पी क्यू का इक्वेशन है। ब्लू लाइन पी क्यू का इक्वेशन मतलब आपके पास क्या क्या है, आपके पास यहां पर Q का कोऑर्डिनेट ऑलरेडी है एक्स वन वाई वन और आपके पास लाइन का स्लोप भी ऑलरेडी है थीटा। मैं आपसे ये पूछ रहा हूं कि इसके ऊपर मुझे एक कोऑर्डिनेट निकाल के बताओ जो Q से R distance पे है। एक कोऑर्डिनेट P निकाल के बताओ जो यहां पर P Q से R distance पे है। तो R distance पे जाके मुझे एक P point मिला है x, y, मैं उसका कोऑर्डिनेट निकालना चाह रहा हूं। ऐसा अगर इसको सोचोगे तो आपको ज्यादा अच्छे से ये फॉर्मेट का इंपॉर्टेंस समझ में आएगा, ठीक है। ऑलराइट, तो यहां पर अगर मुझे इसका रिलेशन निकालना है तो बड़ा ही आसान काम है, क्योंकि यहां पे मैंने ट्रायंगल भी ऑलरेडी कंप्लीट करके रखा है। तो आपको पता है कि यहां पे कहीं ना कहीं राइट एंगल ट्रायंगल का यूज करके मैं ये रिलेशन निकाल सकता हूं, ठीक है। एक बार फिर से बताता हूं, यहां पर आपको क्या क्या पता है। आपको ऑलरेडी पी क्यू लाइन का इक्वेशन पता है, या फिर अगर मैं इसको ब्रेक करके बोलूं तो आपको पी क्यू लाइन का एंगल ऑफ इंक्लिनेशन थीटा पता है, और आपको ऑलरेडी ये पता है कि इसके ऊपर एक पॉइंट Q है जिसका coordinate x one y one है। आपको क्या चाहिए, प्रॉब्लम स्टेटमेंट क्या है वो समझना बहुत इंपॉर्टेंट है to understand parametric form. Problem statement ये है कि आपको Q से R distance पे एक नया पॉइंट फाइंड करके बताना है, समझे? प्रॉब्लम स्टेटमेंट समझ में आ रहा है, ठीक है। ऑलराइट, तो यहां पर r distance पे अगर मुझे एक p point find करना है तो मैं इस फिगर का यूज करके निकाल सकता हूं। क्यों? क्योंकि यहां पर बेसिक कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का यूज करके आप ये तो बता ही सकते हो बच्चों कि ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन सेगमेंट यहां पर बन रहा है इसका length x minus x one होना चाहिए।
होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? अगर आगे वाले का कोऑर्डिनेट x है, पीछे वाले का कोऑर्डिनेट एक्स वन है, तो ये जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है ये x minus x one होना चाहिए। वैसे ये जो वर्टिकल डिस्टेंस है ये कितना होना चाहिए? ये vertical distance y minus y one होना चाहिए, vertical distance y minus y one होना चाहिए। लेकिन अगर मैं थोड़ा सा ट्रिग्नोमेट्री यहां पे यूज करूं तो मैं क्या बोल सकता हूं कि ये जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है, ये जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है, है ना, नमो सर ने बहुत बार करवाया होगा आपको ये, आ, ये कितना होना चाहिए? R cos theta, r cos theta, isn't it? तो ये जो are cos theta का वैल्यू है उस फिगर से किसके बराबर आ रहा है? X minus x one के बराबर आ रहा है। ये किसके बराबर हो गया? Are cos theta के बराबर हो गया। और वैसे ये जो सामने वाला लेंथ है ट्रिग्नोमेट्री का यूज करके, ये किसके बराबर होना चाहिए? Are sine theta के बराबर होना चाहिए। कितना? Are sine theta के बराबर होना चाहिए। लेकिन हमने ऑलरेडी कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का यूज करके उसको कितना लिखा हुआ है? Y minus Y one लिखा हुआ है। तो क्या मैं यहां पे एक सिंगल स्टेप और करके फाइनल इक्वेशन तक पहुंच पा रहा हूं? यहां पे अगर मैं cos theta से डिवाइड कर दूं और मैं अगर sin theta से डिवाइड कर दूं तो मुझे दो अलग अलग इक्वेशंस मिलेंगे जिन दोनों की वैल्यू किसके बराबर है? आर के बराबर है। तो क्या आपके पास यही इक्वेशन आ जाएगा दोनों को कंपेयर करके? X minus x one upon cos theta is equal to y minus y one upon sin theta is equal to r। ठीक है, तो यहां पर x और y क्या है? वो एक अननोन पॉइंट है जो आपको फाइंड करना है। X और y क्या है? वो एक अननोन पॉइंट है जो आपको फाइंड करना है। R क्या है? वो डिस्टेंस है जितने दूर जाके आपको वो पॉइंट फाइंड करना है। और थीटा क्या है? थीटा उस ओरिजिनल ब्लू लाइन का इंक्लिनेशन है। और एक्स वन वाई वन क्या है? वो इनिशियल पॉइंट है जिससे आपको आर डिस्टेंस पे पॉइंट निकालना है। सारे एंटिटीज क्लियर हो गए, ठीक है, क्योंकि आपको ये पैरामीट्रिक इक्वेशन आगे चल के अब यूज करने की जरूरत पड़ेगी। Is it clear to everyone? जल्दी बताओ मुझे कमेंट्स में, समझ में आ रही बातें? <coughs> ऑलराइट, हम्म कुछ बच्चे पूछ रहे हैं इंडेफिनिट कब से रिज्यूम होगा, तो यहाँ से मुझे लगता है कि काफी सारे बच्चे यहाँ पे नए भी हैं, है ना, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस हमारे रेगुलर बच्चे नहीं पूछ रहे हैं अभी, है ना। यहाँ पर बच्चों जो मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे के लेक्चर्स हैं वो इलेवंथ क्लास के लेक्चर्स हैं जहाँ पे अभी straight lines चल रहा है, और आपका जो ट्वेल्थ क्लास के लेक्चर्स हैं होते हैं फ्राइडे सैटरडे संडे, है ना, तो ट्वेल्थ क्लास के लेक्चर में इंडेफिनिट स्टार्ट हो जाएगा। ऑलराइट, तो रिज्यूम होगा या नहीं होगा ये तो आ, मतलब रिज्यूम्ड ही है वो, ऐसा मान के चलो, है ना। बीच में थोड़ा सा हमने ब्रेक जरूर लिया था क्योंकि मैं मेन्स के इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ाना चाह रहा था, तो फ्राइडे को आपको यहाँ पे इंडेफिनिट देखने को मिलेगा, ठीक है। Yes, thank you very much Shivam for asking. अभी मेरी तबीयत काफ़ी ठीक है, कल के लेक्चर में थोड़ी सी दिक्कत हो रही थी लेकिन आज काफ़ी सही लग रहा है। ऑल राइट, यस यस, बाकी बच्चे भी जो कंसर्न है thank you very much. लेकिन uh, यहाँ पर अगर आपको पैरामीट्रिक फॉर्मेट समझ में आ जाएगा तो आज का दिन अच्छा निकलेगा। ऑल राइट, straight lines के कितने लेक्चर है पार्थ? हाँ काफ़ी सारे लेक्चर बेटा, है ना। स्ट्रेट लाइन काफ़ी बड़ा चैप्टर है लेकिन सिंपल चैप्टर है, है ना। एक एक करके सारे टॉपिक समझते जाओ, आपके इसके क्वेश्चंस बनते जाएंगे।
ऑलराइट, तो पैरामीट्रिक इक्वेशन ऐसा आपको दिखाई देता है। इसके ऊपर एक क्वेश्चन करके देखते हैं, ठीक है। यहां पर आपके पास इस तरह के क्वेश्चन आएंगे बच्चों, जहां पर पैरामीट्रिक फॉर्मेट यूज करना आपको सहूलियत प्रदान करेगा, ठीक है। ऑलराइट, तो क्या लिखा है यहाँ पे, a line through the point two comma three meets the lines, ये दोनों जो ब्लू में लाइंस दिए वहां पे ये दोनों लाइंस को जाके कट करता है at point A and B respectively. If P divides A B externally in the ratio three is to two, then find the equation of the line A B. ऐसा यहाँ पे ये क्वेश्चन है। अच्छा, यहाँ पर एक डिस्कशन और कर लेता हूं मैं पीछे जाके। यहाँ पर किसी बच्चे को डाउट आ सकता है, ठीक है, यहाँ पर किसी बच्चे को डाउट आ सकता है, सर यहाँ पे अगर आप बोल रहे हो कि आर डिस्टेंस पे आपको एक पॉइंट फाइंड करके बताना है, तो आर डिस्टेंस आपने ऊपर मार्क किया है, नीचे भी तो हो सकता था, नीचे भी हो सकता है, ठीक है। तो बिल्कुल सही डाउट है, नीचे भी हो सकता है। अगर आपको नीचे वाला पॉइंट फाइंड करना है तो आप आर के प्लेस में क्या यूज कर सकते हो, माइनस are use कर सकते हो, ठीक है। तो एंटायर पैरामीट्रिक फॉर्मेट आपको अगर बुक में दिखेगा तो शायद यहाँ पे प्लस माइनस साइन के साथ में दिखेगा, ठीक है। आर अगर वो पॉजिटिव डिस्टेंस मान के चल रहा है then वो बुक वाला क्या लिखेगा, प्लस माइनस दोनों चीजें लिखेगा। प्लस से ऊपर वाला पॉइंट आता है, माइनस से नीचे वाला पॉइंट मिलेगा आपको, ठीक है। ऑलराइट, तो let us get back to our question. यहां पर मैं पहले तो क्वेश्चन समझाने की कोशिश करूंगा, है ना। क्वेश्चन अगर आपको समझ में आएगा तो आप यहां पे समझ पाओगे कि यहां पे पैरामीट्रिक का यूज कैसे कर, किया जाएगा, ठीक है। ऑलराइट, तो यहां पर क्या है, मेरे पास दो लाइन्स है, यहां पर मेरे पास दो लाइन्स है, let us से ये दो लाइन्स है मेरे पास। और क्या हो रहा है, a line through a point two comma three, एक पॉइंट ले लेते हैं two comma three, let us से ये पॉइंट है हमारा टू कॉमा थ्री। यहां से मैंने एक लाइन ड्रॉ करी, यहां से मैंने एक लाइन ड्रॉ करी जो गिवन लाइंस को कट करती है। कहां कहां कट करती है, ए और बी पॉइंट पे कट करती है, ठीक है। तो यहां पर मान लेते हैं ये वाला पॉइंट ए है और ये वाला पॉइंट बी है, ठीक है। अच्छा, ए ए कौन सी वाली लाइन को कट करा है, देखें एक बार ध्यान से, cut the line this and this respectively लिखा है, ठीक है। तो ये लाइन वन अगर है, ये अगर मेरी लाइन वन है और ये मेरा अगर लाइन टू है, तो यहाँ पर मेरे पास आ, ये जो वाली जो ऊपर वाली ब्लैक लाइन है ये होना चाहिए लाइन वन, क्योंकि उसके ऊपर ए मार्क किया है मैंने, और ये होना चाहिए लाइन टू, ठीक है। लाइन वन को ए पे कट करता है और लाइन टू को बी पे कट करता है। कौन सा वाला लाइन, ये पी से जो बनाया गया लाइन है वो, ठीक है। अच्छा, और क्या दिया यहाँ पे data, if P divides A B externally in the ratio three is to two, if P divides A B, इतना सा लाइन सेगमेंट है उसको डिवाइड कर रहा है पी, है ना, हमें पता है ये पॉइंट बाहर है, तो ये अच्छी बात है, पॉइंट अगर बाहर है तो एक्सटर्नल डिवीजन बिल्कुल काम दे रहा है, इसका मतलब यहाँ पे, ठीक है। If P divides A B externally in the ratio three is to two, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि आपके पास ये जो लेंथ का रेशो है, कौन सा कौन सा, ए से लेके पी तक का अपॉन पी से लेके बी तक का, ये थ्री is to to आएगा। समझ रहे हो इस बात को, ठीक है। पहले क्वेश्चन समझना जरूरी है, अगर क्वेश्चन आपको समझ में आ जाता है तो आप सॉल्यूशन यहां पे फिर समझना स्टार्ट कर सकते हो। क्या दिया यहाँ पे, ए से लेके पी तक का डिस्टेंस अपॉन पी से लेके बी तक का डिस्टेंस का ratio three is to two दिया हुआ है। और आगे पूछा क्या है, मुझे ए बी का इक्वेशन निकाल के बताना है। अब A B line, A B line बोलो या ए पी लाइन बोलो या बी पी लाइन बोलो, ये सारी की सारी सेम ही लाइन है। मुझे ए बी लाइन का इक्वेशन निकालना है, ऐसा ही क्वेश्चन है।
तो यहां पर आप देख के पहली बात तो क्या पता कर सकते हो यहाँ पे क्या क्या डेटा मिसिंग है। अगर आपने वो देख लिया तो आपको समझ में आएगा कि क्या फाइंड करना है, ठीक है। यहां पर मेरे पास ए बी लाइन का इक्वेशन निकालना टारगेट है, which is same as A P line, which is same as A P line. तो ऑलरेडी मुझे ए बी लाइन के ऊपर लाई करने वाला एक पॉइंट दिख रहा है three comma two comma three, इसके ऊपर मुझे ऑलरेडी एक पॉइंट दिख रहा है टू कॉमा थ्री, मतलब क्या मिसिंग है? अगर मुझे रेड लाइन का इक्वेशन फाइंड करना क्वेश्चन है तो रेड लाइन का स्लोप अगर मुझे पता चल जाएगा, अगर मुझे रेड लाइन का स्लोप पता चल जाएगा तो मैं इस लाइन का इक्वेशन बता पाऊंगा। ये वाली बात समझ में आ रही है? अब वो स्लोप पता करने करेंगे कैसे, that is the main thought here. वो स्लोप पता करने के लिए मैं यहां पर पैरामेट्रिक इक्वेशन का यूज करूंगा, ठीक है। ऑलराइट, सुनो यहां पे ध्यान से, पैरामेट्रिक इक्वेशन का यूज कैसे कर सकते हैं इस क्वेश्चन में। मैं ऐसा मानता हूं कि P point से मैंने चलना स्टार्ट किया, P point से चलना स्टार्ट किया तो आर वन डिस्टेंस पे गया, आर वन डिस्टेंस पे गया तो मुझे एक पॉइंट A मिला, और वैसे ही P point से चलना स्टार्ट किया तो are to distance पे मुझे एक पॉइंट B मिला। क्लियर है? आर वन are to, ये कैसा फिगर बन रहा है? जैसे हमने पैरामेट्रिक में थ्योरी में फिगर देखा था वैसे कुछ तो फिगर बन रहा है यहाँ पे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे मिसिंग क्या है? मैंने वहां पर बोला था कि आपको इस लाइन का स्लोप भी पता होना चाहिए। कोई बात नहीं, इस क्वेश्चन में स्लोप फाइंड करना है तो इसका मतलब कोई ना कोई एडिशनल डेटा होगा, एडिशनल डेटा यूज करके इसका मतलब मैं आंसर निकाल पाऊंगा। तो मान लेते हैं कि ये जो रेड लाइन आपको फाइंड करनी है उसका एंगल ऑफ इंक्लिनेशन थीटा है, यही तो हमें चाहिए, यही तो मिसिंग है। टैन थीटा अगर मुझे पता चल गया तो मेरे पास स्लोप आ जाएगा, टैन थीटा मतलब स्लोप, ठीक है। टैन थीटा पता करना यहाँ पे मेन टारगेट है आपका, क्योंकि पॉइंट आपके पास ऑलरेडी है, स्लोप पॉइंट फॉर्म का यूज करके आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। ऑलराइट गुड, चलो तो कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को जरा देखें ध्यान से। मैं यहां पर बोल रहा हूं कि ऐसा करते हैं, ए का कोऑर्डिनेट निकाल के देखते हैं, ठीक है। ए का कोऑर्डिनेट कैसे निकलेगा? वो निकलेगा पैरामीट्रिक फॉर्म का यूज करके, ठीक है। पैरामीट्रिक फॉर्मेट क्या था याद हो गया सबको? अदरवाइज मैं एक बार बोल के दिखाता हूं फिर से। X minus x one, x one मतलब क्या है two, x minus x one upon cos theta, cos theta मतलब कितना हो जाएगा cos theta, क्योंकि थीटा तो थीटा ही है, is equal to y minus y one, y minus y one कितना हो जाएगा y minus three, y minus y one, x one y one क्या है, जहां से हमने चलना स्टार्ट किया है, ठीक है। y minus three upon कितना हो जाएगा साइन थीटा। लेकिन कितना दूर जाना है मुझे, मुझे आर वन डिस्टेंस दूर जाना है, तो इधर कितना लिखूंगा मैं आर वन. इससे क्या हुआ, इससे मेरे पास x और y में एक इक्वेशन आई है, और भी बहुत सारे अननोन है यहाँ पे, आर वन भी नहीं पता है मुझे, कॉस थीटा भी नहीं पता है, कोई बात नहीं, अभी चलने देते हैं इस चीज को। लेकिन मेरा फोकस किस पे है कि मैं यहाँ पे a का कोऑर्डिनेट कुछ करके फाइंड करूं। A का कोऑर्डिनेट फाइंड करना है मतलब क्या करना है, x और y की वैल्यूज निकालनी है। तो ठीक है, अब मुझे समझ में आ रहा है। ऐसे करते हैं, फर्स्ट और लास्ट को कंपेयर करते हैं और सेकंड और लास्ट को कंपेयर करते हैं ताकि मुझे x और y पता चले। तो यहां से मेरे पास x का वैल्यू कितना निकल के आएगा, x आएगा यहाँ पे मेरे पास r one cos theta plus two, और y आएगा मेरे पास में r one sine theta plus three, ठीक है। अब ये जो x और y के वैल्यूज हैं यही आपका a का कोऑर्डिनेट है। लेकिन a के कोऑर्डिनेट में अच्छी बात क्या है, a के कोऑर्डिनेट में अच्छी बात यह है कि वो एल वन पे लाई कर रहा है, a का कोऑर्डिनेट एल वन पे लाई कर रहा है जिसकी इक्वेशन मुझे पता है। तो इक्वेशन ऑफ एल वन कितनी है, Equation of L one जो है वो है हमारे पास में, एल वन पहले मार्क कर लिया हमने, ठीक है, x minus two y plus seven is equal to zero. ये हमारा फर्स्ट लाइन है जहां पे ए वाला पॉइंट लाई करता है। क्या ये वाला पॉइंट इसको सेटिस्फाई करेगा? यस या नो? बिल्कुल करेगा, क्योंकि ए पॉइंट किसके ऊपर लाई करता है? एल वन के ऊपर लाई करता है। तो अगर मैंने ये कोऑर्डिनेट उठा के इसके अंदर डाल दिया तो एग्जैक्टली इक्वल टू जीरो आना चाहिए, ठीक है। तो वही काम मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, इसको इसके अंदर सेटिस्फाई करवा रहा हूँ। <coughs> सुनते जाओ, है ना, धीरे धीरे आपको बातें क्लिक करना स्टार्ट होंगी। यहां पर अगर मैं x की जगह वाली वैल्यू डालता हूं तो कितना बनेगा, R one cos theta plus two, ये x के प्लेस में डाल दिया मैंने, minus two times of y के प्लेस में क्या डाल दिया, जो a का कोऑर्डिनेट है, तो कितना हो जाएगा R one sine theta plus three और प्लस कितना हो गया सेवन is equal to zero. यहां तक बात समझ में आई? तो मैं यहां पर कुछ आगे पीछे करके आर वन की वैल्यू निकालने की कोशिश करूंगा। आर वन की वैल्यू क्यों निकाल रहा हूं? क्योंकि मेरे पास एक एडिशनल इंफॉर्मेशन है, ये डेटा मैं कुछ ना कुछ करके यूज करना चाह रहा हूं। यहां पे आर वन मतलब क्या है, जो एपी लेंथ है न्यूमरेटर मेरा, वही तो आर वन है। So we are trying to find R one using this particular approach, ठीक है। तो आपके पास कितना आएगा यहाँ पे, आर वन के साथ में क्या क्या है, एक तो कॉस थीटा है और क्या है आर वन के साथ में माइनस टू साइन थीटा है, है ना, ये आर वन के साथ में लिखा हुआ है। और बाकी जो कांस्टेंट क्वांटिटीज हैं वो क्या क्या है, एक तो आपके पास में टू है और एक आपके पास में यहाँ पर एक एक करके लिख लेते हैं सारी चीजें, एक आपके पास टू है, एक आपके पास में माइनस सिक्स है और एक आपके पास में सेवन है, ठीक है। ये आपके पास में कुछ तो कांस्टेंट क्वांटिटीज बच रही है, कितनी है ये, ये थ्री है, किसके बराबर है ये, थ्री के बराबर है, ठीक है। सुनते जाओ, धीरे धीरे सुनते जाओ, ठीक है। अगर थोड़ा सा समझने में डिले हो रहा है कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, क्योंकि यही प्रोसेस मैं एक बार फिर से करने वाला हूं लाइन टू के लिए, ठीक है, यही प्रोसेस फिर से एक बार करने वाले हैं। तो यहां से जल्दी से देखिए बताओ आर वन का वैल्यू कितना निकल के आ रहा है बच्चों, आर वन का वैल्यू निकल के आएगा, ये जो भी है उसको राइट हैंड साइड में ले जाते हैं, मतलब ये बचेगा आपके पास में माइनस थ्री, माइनस थ्री से डिवाइड कर दो cos theta minus two sine theta से, तो आर वन का वैल्यू आपके सामने आ गया, ठीक है। आर वन का वैल्यू अलग से लिख लेते हैं, let us see, R one का वैल्यू आ गया minus three upon cos theta minus two sine theta, ठीक है। इसको संभाल के रखेंगे अभी और आगे बढ़ते हैं और जो दूसरा वाला हमारे पास डेटा है उसको निकालने का और उसको यूज करने का कुछ तरीका ढूंढते हैं। बिल्कुल सेम काम करूंगा। अभी मैंने ए के कोऑर्डिनेट को ढूंढने की कोशिश करी थी, अभी मैं are to distance चल के बी का कोऑर्डिनेट ढूंढने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। ऑलराइट, कैलकुलेशन बिल्कुल सेम है। अगर किसी को पहले वाले कैलकुलेशन में दिक्कत आई थी तो इस कैलकुलेशन का अच्छे से देख लो, ठीक है। सोचो यहाँ पे अगर मुझे बी का कोऑर्डिनेट लिखना है तो क्या पैरामेट्रिक इक्वेशन मेरा हेल्प करेगा? बिल्कुल करेगा। मैं किसका पैरामेट्रिक इक्वेशन लिखने की कोशिश कर रहा हूं? रेड लाइन का पैरामेट्रिक इक्वेशन लिखने की कोशिश कर रहा हूं। क्यों? क्योंकि मुझे रेड लाइन के ऊपर are to distance पे जाना है, रेड लाइन पे starting point two comma three बताएं और रेड लाइन का मैंने एंगल ऑफ इंक्लिनेशन थीटा मान लिया है, ठीक है। रेड लाइन के ऊपर चलना है हमें, ऑलराइट, तो बी मिलेगा। तो यहां पर बी का कोऑर्डिनेट क्या है मान लेते हैं, फिर से एक्स कॉमा वाई मान लेते हैं। तो आपका इक्वेशन कैसा बनेगा, एक्स माइनस एक्स वन मतलब कितना है, एक्स माइनस टू है शायद, है ना, स्टार्टिंग पॉइंट टू है, x minus two upon cos theta is equal to y minus three upon sine theta. इस बार कितना हो जाएगा, are to हो जाएगा, क्योंकि मुझे are to distance पे जाके जो पॉइंट मिल रहा है उसका नाम बी है, ठीक है। अच्छा, तो यहाँ पे आपके पास बी का कोऑर्डिनेट कितना आ रहा है, x का वैल्यू पहले और लास्ट को कंपेयर करो तो आपके पास आ जाएगा R two cos theta plus two और y का वैल्यू आ जाएगा आपके पास में R two sine theta plus three, ठीक है। ये आपके पास जो कोऑर्डिनेट आया है ये b का ही कोऑर्डिनेट है, लेकिन अगर ये b का कोऑर्डिनेट है तो इस पॉइंट ने किसको सेटिस्फाई करना चाहिए, इस पॉइंट में लाइन टू को सेटिस्फाई करना चाहिए। B कहां लाई करता है, लाइन टू के ऊपर लाई करता है। लाइन टू क्या है हमारी, x plus three y minus three is equal to zero, ठीक है। यहां तक बात समझ में आ रही है, ऑल राइट। तो यहां पर हमारी जो इक्वेशन ऑफ एल टू है वो क्या है, देखें जरा, x plus three y minus three, x plus three y minus three is equal to zero. अब क्योंकि बी पॉइंट इसके ऊपर लाई करता है तो ये इसके अंदर सेटिस्फाई करवा देंगे तो चलेगा। तो सेटिस्फाई करवाएंगे तो क्या बनेगा, एक एक करके डालते हैं यहाँ पे वैल्यूज। x की वैल्यू क्या है, R two cos theta plus two plus three times of, यहां पर y की वैल्यू क्या है, R two sine theta plus three और माइनस कितना करना है आपको यहाँ पे, थ्री करना है, इक्वल टू जीरो आना चाहिए। क्लियर हो रहा है यहां तक? यहां पे फिर से हम क्या करते हैं, are to की वैल्यू निकालनी है तो are to वाले टर्म्स को क्लब करना स्टार्ट करते हैं। Are to के साथ में यहां पर कितना है कॉस थीटा और are to के साथ में वहां पर कितना है थ्री साइन थीटा। कॉन्स्टेंट्स क्या क्या बच रहे हैं आपके साथ में, यहां से टू बच रहा है, यहां से आपके पास में प्लस नाइन बच रहा है और माइनस थ्री हो रहा है, ठीक है, ऑलराइट। तो यहाँ पे are to का वैल्यू निकालने के लिए कॉन्स्टेंट्स को राइट हैंड साइड में लेके जाओ तो कितना हो जाएगा, ये ये हो जाएगा सिक्स और एट हो जाएगा, तो माइनस एट हो जाएगा। यस ऑलराइट, कैलकुलेशन भी देखते जाओ साथ साथ। थीटा सेम रहेगा, निशान बिल्कुल सेम रहेगा बेटा। थीटा क्या है, जो रेड लाइन है, है ना। हाँ, यहाँ पे थोड़े से कमेंट में थोड़े से कम पढ़ पा रहा हूँ, लेकिन एक मुझे काफी काम का कमेंट दिख गया है ना। ऐसा कंफ्यूजन आना चाहिए आपको, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पर आपके पास जो लाइन का इक्वेशन है वो तो चेंज नहीं हुआ है ना बेटा, रेड लाइन के ऊपर ही चलना हमने स्टार्ट किया है, तो रेड लाइन का जो एंगल ऑफ इंक्लिनेशन है उसका नाम थीटा है। तो आप चाहे आर वन डिस्टेंस पे जाना चाहोगे या फिर are to distance पे जाना चाहोगे, एंगल ऑफ इंक्लिनेशन उस लाइन का तो थीटा ही लेना होगा आपको, ठीक है, वो चेंज करने की जरूरत नहीं है बिल्कुल भी। ओके, तो यहां पर कितना हो रहा है, यहां पर आपके पास are to का जो वैल्यू आ रहा है that is minus eight upon cos theta plus three sine theta, ठीक है। ये दोनों वैल्यूज निकालने से फायदा क्या हुआ, मेरे पास इक्वेशन वन और इक्वेशन टू इसी पेज पे लिखी हुई है, ध्यान से देखो। ये करने से फायदा ये हुआ है कि मुझे इन दोनों का रेशो थ्री बाई टू के बराबर ये पता है, पता है कि नहीं पता है, क्योंकि आर वन are to का ही तो रेशो दिया हुआ है ultimately. A P upon P B जो है that is nothing but figure के हिसाब से R one upon R two is equal to three upon two. So let us divide these two equations and equate it to three by two to get the value of theta. ठीक है, थीटा ही तो निकालना है। यस, नकुल बोल रहा है बहुत ही लेंदी क्वेश्चन है। यस, बहुत ही लेंदी क्वेश्चन है, देखिए, लेकिन ऐसे क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस करने की जरूरत है बेटा, ठीक है, ऑल राइट। <coughs> <coughs> Symmetric form and parametric form are same, yes or no? देख के बताओ, सिमेट्रिक फॉर्मेट ऐसा ही होता है क्या जैसे हमने यहाँ पे लिखा हुआ है? यस, सिमेट्रिक फॉर्मेट भी हो सकता है किसी बुक में लिखा हुआ हो। ऑलराइट, चलो तो यहाँ पर हमारे कैलकुलेशन कहाँ तक पहुंच गया है, हम यहाँ पर R one upon R two is equal to three by two लिखना चाह रहे हैं, ठीक है। R one upon R two is equal to three by two लिखना चाह रहे हैं, तो आर वन का वैल्यू लिख लिया जाए। आर वन का वैल्यू यहाँ से उठा रहा हूं मैं, माइनस थ्री अपॉन कितना है, cos theta minus two sine theta, और इसको डिवाइड करना है, मतलब बेसिकली मल्टीप्लाई करना है रेसिप्रोकल से। तो are to का रेसिप्रोकल यहाँ पे देख लेते कितना है, उल्टा कर लें इसको, तो minus cos theta plus three sine theta, minus of cos theta plus three sine theta, और डिवाइड किससे करना है इसको, डिवाइड करना है इसको एट से, ठीक है। ये हमने क्या कर दिया, बेसिकली डिवाइड कर दिया, रेसिप्रोकल मल्टीप्लाई किया मतलब डिवाइड किया, ठीक है। एक बार फिर से वैल्यूज चेक कर लेते हैं, cos theta plus three sine theta, cos theta plus three sine theta, ठीक है, और क्या है ऊपर माइनस एट है, ठीक है, ऑलराइट। तो अब इसको अगर मैं सिंप्लीफाई करूंगा तो मेरे पास आंसर कितना निकल के आना चाहिए, थ्री बाई टू निकल के आना चाहिए। कहीं कहीं पर चीज़ें यहाँ पे कैंसिल हो रही हैं सीधे सीधे, तो उनको कैंसिल करके थोड़ा कैलकुलेशन सिंपल कर लिया जाए। यहाँ पे एक तो माइनस और माइनस हटा दिया जाए, उसके बाद में थ्री और थ्री भी हटा दिया जाए, ठीक है, और टू की मदद से यहाँ पे फोर बना दिया जाए। तो आपके पास अब जो बन रहा है वो क्या है, आपके पास कैलकुलेशन एक सिंपल सा बच रहा है मेरे ख्याल से, cos theta plus three sine theta is equal to, ये फोर यहाँ मल्टीप्लाई करके क्रॉस मल्टीप्लाई किया जाए उस साइड, यहाँ तो वन ही बचा हुआ है और कुछ है नहीं यहाँ पे, तो आपके पास आ जाएगा four cos theta minus eight sine theta, four cos theta minus eight sine theta. और यहाँ से अब और ज़्यादा कैलकुलेशन करने की कोशिश की जाए तो यहाँ पे आपके पास में क्या क्या आ रहा है, कुछ तो यहाँ पर मेरे ख्याल से मैंने गड़बड़ करी है, क्योंकि आंसर जो मुझे याद है वैसा कुछ यहाँ पे दिखने में दिक्कत आ रही है, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ तो किया है मैंने अच्छा सा, चलो तो एक बार चेक कर लेंगे। यहाँ पर मेरे पास जो आ रहा है बेसिकली वो eleven sine theta is equal to three आ रहा है, थ्री कॉस थीटा, ठीक है। सो एक्सपेक्टेड जो था वो टेन थीटा का वैल्यू थोड़ा इससे बेटर एक्सपेक्टेड था। Let us सी यहाँ पर हमने कहाँ कुछ ऊपर नीचे किया है, थ्री बाई टू ही है, थ्री is to to ही है। ओहो, अब इतना बड़ा क्वेश्चन अगर मुझे चेक करना पड़ जाएगा तो बहुत ही यहाँ पर दिक्कत हो जाएगी। Tan theta is equal to three by eleven आ रहा है आपका भी, हम्म ऑल राइट। तो अगर थ्री बाई इलेवन आ रहा है तो क्या मैंने सही किया फिर सब कुछ? I am also surprised. Calculation definitely बड़ा है यहाँ पे, ठीक है। ऑलराइट, यहाँ पे टेन थीटा हमारे कैलकुलेशन से जो आ रहा है that is three by eleven, ठीक है। और अगर मेरे पास टेन थीटा आ गया है मतलब मेरे पास एक्चुअली आ क्या गया है, let us consider this as the correct calculation. अगर किसी बच्चे को कुछ यहाँ पे पकड़ में आई है कैलकुलेशन मिस्टेक तो बता सकता है डेफिनेटली चैट में, ठीक है। ऑलराइट, हाँ यहाँ पे lovely Umaiza, yes you are saying कि यहाँ पे कुछ गड़बड़ है, यस डेफिनेटली यहाँ पर बताओ जल्दी से क्या है यहाँ पे जो हमने करेक्ट करना चाहिए।
ऑल राइट, अदरवाइज यहाँ पे इसी कैलकुलेशन के साथ में बेसिक लॉजिक क्या है वो समझ लो। यहाँ पर बेसिक लॉजिक ये है कि tan theta का वैल्यू आपके पास आ जाता है इस तरह से कैलकुलेशन करके। अगर tan theta का वैल्यू आ गया है तो आपके पास बेसिकली स्लोप आ गया है लाइन का, तो आप स्लोप पॉइंट फॉर्मेट यूज करके इसका फाइनल आंसर निकाल के बता सकते हो, ठीक है। स्लोप पॉइंट फॉर्मेट का आपको यूज करना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा, एक बार जल्दी से यहाँ पे चेक किया जाए कि क्या हो गया है। यहाँ पे हमारे पास जो वैल्यू दी हुई है वो थ्री अपॉइंट टू ही है, किसकी वैल्यू है, R over R one upon R two है, हम्म ठीक है। तो यहाँ पर मेरे पास x minus two, x minus two upon cos theta, y minus three upon sine theta, यहाँ पर हो गया है R one cos theta plus two, R one sine theta plus three, ये डाला है हमने x minus two y plus seven के अंदर। तो ये अगर टू जाएगा इसके साथ में तो माइनस टू साइन थीटा सही लिखा है, कॉस थीटा भी हमने सही लिखा है। ऑल राइट, तो आर वन के साथ में तो cos theta minus two sine theta ही आने वाला है, और यहाँ पर माइनस सिक्स आने वाला है, two minus six, two minus six and plus seven, ठीक है। तो यहाँ पर तो थ्री बच के माइनस थ्री आने वाला है, यहाँ तक ठीक लग रहा है सब कुछ, cos theta minus two sine theta, alright. और नीचे अगर मैं बी का कैलकुलेशन करने जाता हूँ तो बस टू ही चेंज हुआ है, यहाँ पे are to आ गया है। Are to की वैल्यू अगर इसके अंदर जाएगी तो क्या है इक्वेशन हमारे पास, x plus three y minus three, x plus three y minus three जो है, सॉरी फॉर this, ये मंत्र जब आपको सुनना पड़ रहा है, excuse me sorry for this, alright. <laughs> देखिए यहाँ पर और क्या हो रहा है, <clears throat> हमारे पास R two cos theta plus two, R two cos theta plus two और थ्री के साथ में आ रहा है R two sine theta plus three, yes alright, ये भी सही है बिल्कुल, माइनस थ्री साथ में लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर थ्री साइन थीटा हो गया है और आपके साथ में are to के साथ में cos theta plus three sine theta आ रहा है, plus two plus nine minus three आ रहा है, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा यहाँ पे इस पर्टिकुलर केस में आपके पास यहाँ पर बचेगा सिक्स, सिक्स प्लस एट हो जाएगा, माइनस एट हो जाएगा, और यहाँ पर डिवीजन में cos theta plus three sine theta आ रहा है। <coughs> ओके, तो यहाँ पर आपके पास में माइनस थ्री है, minus three upon cos theta minus two sine theta, और आपके पास में यहाँ पर माइनस है, माइनस के साथ में आपके पास जो लिखा हुआ है that is cos theta plus three sine theta upon eight, upon eight, ठीक है। ऑलरेडी उनका डिवीजन थ्री बाई टू के बराबर है, तो यहाँ से थ्री थ्री कैंसिल किया, ये कुछ कैंसिल किया, और हम्म तो फोर और माइनस एट, ठीक है ठीक है। तो यहाँ पर मुझे तो ये लग रहा है, ठीक है। तो इसी के साथ में आगे कोशिश करते हैं, ऑलराइट गुड। तो इसी के साथ अगर मैं बच्चों आगे प्रोसीड करूंगा, ठीक है, तो मेरे पास फाइनल आंसर क्या आने वाला है, मेरे पास पॉइंट जो दिया हुआ है P है ना, उसका वैल्यू है टू कॉमा थ्री, और मेरे पास जो स्लोप दिया हुआ है that is three by eleven, ठीक है। तो यहाँ पे अब मेरे पास फाइनल आंसर कैसे निकलेगा, पॉइंट स्लोप फॉर्मेट से, y minus y one is equal to slope into x minus x one, ठीक है। इसको कैलकुलेट किया जाए तो कितना हो जाएगा, eleven y minus thirty three is equal to three x minus six, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास आंसर आएगा three x minus eleven y, and उस साइड जाएगा तो ये कितना हो जाएगा, plus twenty seven is equal to zero. ये आंसर अभी हम फाइनल मान के चलते हैं, ठीक है, ऑल राइट।
Alright good. तो अगर इसके अंदर कोई भी चेंजेस करना होंगे नेक्स्ट Lecture में हम इसको डिस्कस करते हैं, लेकिन बैक टू यहाँ पे कंसेप्ट आते हैं, ठीक है। यहाँ पर बेसिक कंसेप्ट जो है वो क्या है कि अगर मुझे किसी भी केस में इस लाइन का इक्वेशन फाइंड करना था तो जो यहाँ पर जैसे कुछ बच्चे बोल रहे थे सर ये तो काफी लेंदी हो रहा है, लेकिन एक्चुअली यही सबसे बढ़िया अप्रोच है इसको सॉल्व करने का, ठीक है। और कोई दूसरे अप्रोच अगर आपके पास में है तो उसको अप्लाई करके देखना, वो इससे भी ज्यादा लेंदी हो जाएगा, ठीक है। तो आपको इस तरह के क्वेश्चंस सॉल्व करते आना चाहिए। इस तरह के क्वेश्चंस पहले आ चुके हैं, लेकिन काफी पहले आए थे, रिसेंट टाइम्स में तो इतने लेंदी क्वेश्चंस वैसे नहीं आए स्ट्रेट लाइन से रिलेटेड, ठीक है। ऑलराइट, बट I hope इस क्वेश्चन को करने के बाद आपको एक बेसिक आइडिया लगा है कि पैरामीट्रिक फॉर्मेट का बेसिक यूज करना किस तरीके से होता है, ठीक है। ऑलराइट, तो with that let us move ahead, है ना। और आ, मैं लेकिन इसको जरूर एक बार फिर से चेक करके आपको फाइनल आंसर कल के क्लास में बताऊंगा कि ये वाला आंसर आपको सही मानना चाहिए कि ना। हालांकि मैंने दो बार चेक कर लिया इसको, ठीक है, तो दो बार चेक करने के बाद भी अगर सेम आता है तो सही होना चाहिए। Three x minus eleven y plus twenty seven is equal to zero, this is what we we are going with in today's lecture, ठीक है। ऑलराइट, चलो तो आगे बढ़ते हैं। पैरामीट्रिक वाला फंडा हमारा जो डिस्कशन का रहा था लाइन के रिस्पेक्ट में, वो हमने डिस्कस कर लिया है। तो अब यहाँ पर हम लाइन का जो इंडिपेंडेंट डिस्कशन है वो कंप्लीट कर चुके हैं। अब यहाँ पर आगे जो आपको कंसेप्ट पढ़ने की जरूरत पड़ेगी that is point and line अगर साथ में आ रहे हैं क्वेश्चन में तो क्या क्या यहाँ पर पॉसिबिलिटीज जनरेट होंगी, किस किस टाइप के क्वेश्चंस आपके पास में मिलेंगे, ठीक है। क्या है पॉइंट एंड लाइन का डिस्कशन करना है। तो अगर पॉइंट और लाइन है तो आप दो तीन चीजें कर सकते हो। एक तो ये कर सकते हो कि पॉइंट का लाइन से डिस्टेंस कितना है, या फिर पॉइंट से अगर मैं फुट ऑफ परपेंडिकुलर ड्रॉप करूंगा, अगर मैं परपेंडिकुलर ड्रॉप करूंगा तो उसका फुट ऑफ परपेंडिकुलर कहां लाई करेगा, ठीक है, वो एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। या फिर आप अगर लाइन को एक मिरर मान के चलते हो, लाइन को आप अगर एक मिरर मानोगे तो इन that case point का इमेज का कोऑर्डिनेट कितना होगा, वो भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, ठीक है। तो ये दो तीन लिंक्ड टॉपिक्स है जो हम यहाँ पे करना चाह रहे हैं, लेकिन उससे पहले और भी एक सिंपल टॉपिक है, वहां से स्टार्ट करते हैं कि आपके पास अगर एक लाइन है और मल्टीपल पॉइंट्स हैं, आपके पास अगर एक लाइन है और मल्टीपल पॉइंट्स हैं तो आप वहां पर उनका पोजीशन कैसे बताओगे कि आपके पास जो पॉइंट्स हैं वो लाइन के सेम साइड में लाई कर रहे हैं या फिर लाइन के अपोजिट साइड में लाई कर रहे हैं, ठीक है। सोचो इस बात को ध्यान से, लाइन के सेम साइड में लाई कर रहे हैं या फिर लाइन के अपोजिट साइड में लाई कर रहे हैं, ये आपको पता करके देखना है। तो उसके लिए बहुत ही सिंपल सी बात है, आपके पास कोई ना कोई एक लाइन अगर है a x plus b y plus c is equal to zero, उसका जनरल फॉर्मेट हो सकता है, ठीक है। तो आप ये सोचो कि अगर मेरे पास एक पॉइंट ऐसा है जो उस लाइन के एग्जैक्टली ऊपर लाई कर रहा है, ठीक है, let us call this point P naught, ठीक है, जिसका कोऑर्डिनेट है x naught comma y naught. तो ये वाला जो कोऑर्डिनेट है इसमें स्पेशल बात क्या है, इस कोऑर्डिनेट में स्पेशल बात यह है कि ये कोऑर्डिनेट लाइन की इक्वेशन में डाल के एग्जैक्टली जीरो क्रिएट करता है।
ये वाला पॉइंट का जो कोऑर्डिनेट है वो लाइन की इक्वेशन में अगर डलेगा तो फिर वो एग्जैक्टली जीरो क्रिएट करेगा। क्यों? क्योंकि लाइन के ऊपर लाई करने वाला वो पॉइंट है, ठीक है। तो यहां पर मेरे पास क्या है, लाइन की जो भी इक्वेशन है उसके अंदर अगर मैं पॉइंट पी not डालूंगा तो मेरे पास इक्वल टू जीरो आएगा। मतलब मेरे पास क्या रिलेशन है, A x naught plus B y naught plus C is equal to zero. ये रिलेशन हमारे पास ऑलरेडी है, ठीक है। अब आगे ध्यान से सुनो, अगर मैं आपको अब एक और पॉइंट लेने के लिए बोलूं, ठीक है, एक पॉइंट जो मैं आपको लेने के लिए बोल रहा हूं वो इससे एग्जैक्टली वर्टिकली ऊपर है। वर्टिकली ऊपर वाला पॉइंट let us say x one y one है, जिसको हम पी वन से डिनोट कर रहे हैं, ठीक है, आई बात समझ में। तो अगर मैं यहां पे एक्स वन वाई वन इसके अंदर सब्स्टिट्यूट करूंगा, एक्स वन वाई वन में अगर मैं इस लाइन के अंदर सब्स्टिट्यूट करूंगा तो क्या होगा, यहां पर वैसे और थोड़ा सा इंप्रूवमेंट कर सकता हूं मैं यहां पर, क्योंकि ये वर्टिकली ऊपर है तो पी वन का कोऑर्डिनेट का एक्स वैल्यू को मैं एक्स not ही मान के चलूं तो भी चलेगा, क्योंकि हम वर्टिकली ऊपर गए हैं तो एक्स का कोऑर्डिनेट चेंज हुआ नहीं है, एक्स का कोऑर्डिनेट चेंज नहीं हुआ है, समझे इस बात को, ठीक है, ऑलराइट। तो यहां पर मैं क्या देख रहा हूं कि अब अगर मैं x naught y one, x naught y one जो पी वन का कोऑर्डिनेट है वो अगर लाइन की इक्वेशन में डालूंगा तो क्या होगा, मुझे जीरो तो नहीं मिलने वाला, क्योंकि ये जो पॉइंट पी वन है ये लाइन के ऊपर लाई नहीं करता, ये लाइन के बाहर है। लेकिन अब मुझे अगर जीरो नहीं मिल रहा है तो मुझे या तो पॉजिटिव क्वांटिटी मिलेगी या फिर नेगेटिव क्वांटिटी मिलेगी, मुझे या तो पॉजिटिव क्वांटिटी मिलेगी या फिर नेगेटिव क्वांटिटी मिलेगी। सो फॉर इंस्टेंस यहां पर मैं थोड़ा सा कन्वीनियंस कर देता हूं कि ए बी और सी जो है यहां पे तीनों की तीनों पॉजिटिव है। अगर ए बी और सी तीनों की तीनों यहां पे पॉजिटिव हैं, then in that case सोच के देखो कि अगर आपने इसके अंदर वाई वन डाला है इंस्टेड ऑफ एक्स not, यही चेंज हुआ है ना, बस वाई वन आ गया है why not की जगह, वाई वन आ गया है why not के प्लेस में, तो आपसे जीरो से बड़ा वैल्यू मिलेगा कि छोटा वैल्यू मिलेगा? जीरो से ऑब्वियसली बड़ा वैल्यू मिलेगा, ठीक है। यहां पर ए बी सी पॉजिटिव है, एक्स not वैसा का वैसा है, इसको चेंज किया नहीं है, लेकिन आपने why not को चेंज करके वाई वन कर दिया और वाई वन की वैल्यू बड़ी है, वाई वन की वैल्यू बड़ी है वाई वन से, why not से, इसका मतलब आपके पास एल एच एस जो है वो बड़ा हो गया है किससे, जीरो से। मतलब मैं क्या बोलूंगा यहां पे, अगर मैं लाइन की इक्वेशन में पॉइंट पी वन डालूंगा तो मुझे ग्रेटर देन जीरो मिलेगा। ये अलग बात समझ में आ रही है? अगर मैं लाइन की इक्वेशन में पॉइंट वन डालूंगा तो मुझे ग्रेटर देन जीरो मिलेगा। ऐसे ही एक और बार करके देखता हूं, अगर मैं और एक पॉइंट ले लूं इसके ऊपर, ठीक है, वो पॉइंट और भी थोड़ा ऊपर है, let us call this point P two, जिसका कोऑर्डिनेट क्या रहेगा, वाई जीरो वाई टू मान लेते हैं इसको, sorry x zero y two मान लेते हैं, एक्स not Y to अगर इसका कोऑर्डिनेट है। अगर मैंने ये वाला पॉइंट इसके अंदर डाला तो फिर से क्या होगा, आपके ए बी सी अगर पॉजिटिव है और आपने एक्स not का वैल्यू चेंज नहीं किया है, लेकिन why not को रिप्लेस कर दिया आपने वाई टू से जिसकी वैल्यू बड़ी है, तो आपके पास एल एच एस बड़ा होगा कि नहीं? एल एच एस बड़ा हो जाएगा, किससे बड़ा हो जाएगा, जीरो से बड़ा हो जाएगा। इसका मतलब आपके पास लाइन की इक्वेशन में पॉइंट टू डाल के भी पॉजिटिव आंसर आ रहा है।
अब ये जो बात है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात हमें समझ में आ रही है कि अगर मैं एक लाइन के एक लाइन की वजह से आपका प्लेन जो दो पार्ट्स में डिवाइड हुआ है उसमें से मैंने अगर दो points P one P two ऐसे कंसीडर किए जो लाइन के सेम साइड में लाई करते हैं, जो लाइन के सेम साइड में लाई करते हैं, ठीक है, तो इसका मतलब आप वो वाले कोऑर्डिनेट्स अगर लाइन की इक्वेशन में डालते हो तो आपको सेम साइन आउटपुट में मिलना चाहिए, ठीक है, आपको सेम साइन आउटपुट में मिलना चाहिए। अगर P one डाल के पॉजिटिव मिला है तो P to डाल के भी पॉजिटिव आना चाहिए। इसी का रिवर्स करके देखते हैं कि अगर पॉइंट आपका दूसरी साइड आ जाएगा तो क्या होगा। So let us consider one point Q, let us call it Q one. Q one कहां लाई कर रहा है? रेड लाइन के नीचे लाई कर रहा है, ठीक है। तो इसका कोऑर्डिनेट मैं मान रहा हूं x two x zero comma y three, x zero comma y three. X zero क्या है? एक्स जीरो कांस्टेंट क्यों है? क्योंकि मैं वर्टिकल लाइन के ऊपर ट्रैवल कर रहा हूं। अगर मैं वर्टिकल लाइन के ऊपर ट्रैवल कर रहा हूं तो मेरा एक्स कोऑर्डिनेट चेंज होने वाला नहीं है, ठीक है। अब मैं अगर क्यू वन सब्स्टिट्यूट करूंगा इस लाइन के अंदर तो कहां कहां चेंज होने वाला है? ए बी सी तो चेंज होने वाली नहीं है, वो तो लाइन के कांस्टेंट वैल्यूज हैं, ठीक है, ऑलराइट। और वो कैसे माने, अभी हमने यहाँ पे पॉजिटिव मान के रखे हैं फॉर कन्वीनियंस, ठीक है। और क्या है, एक्स not का वैल्यू चेंज हुआ नहीं है, ये वाला वैल्यू वैसे रहने वाला है। चेंज क्या हुआ है, केवल why not की जगह आप क्या डालना चाह रहे हो, यहाँ पे वाई थ्री डालना चाह रहे हो, लेकिन वाई थ्री का वैल्यू कैसा है, why not से कम है। वाई थ्री का वैल्यू why not से कम है, तो आप जब ये कैलकुलेशन करोगे तो ऑब्वियसली जीरो से कम आएगा, क्योंकि आपने यहाँ पे वैल्यू कम कर दी। आपने यहाँ पे वैल्यू अगर कम कर दी तो ओवरऑल जो इनिशियल एक्सप्रेशन था उससे कम वैल्यू आएगी। तो इनिशियली जीरो था, मतलब अब जीरो से कम वैल्यू आएगी। अगर जीरो से कम वैल्यू आ रही है मतलब उस चीज को मैं लिख के सकता हूं कि लाइन की इक्वेशन में अगर मैं क्यू वन पॉइंट डालूंगा तो मेरे पास लेस देन जीरो आएगा। तो यहां से हम फिर से दो चीजें डिड्यूस कर सकते हैं कि आप अगर पी वन और क्यू वन की बात कर रहे हो, पी वन और क्यू वन जो लाइन के रिस्पेक्ट में दोनों अपोजिट साइड लाई करते हैं, जो लाइन के रिस्पेक्ट में दोनों अपोजिट साइड लाई करते हैं, then in that case आपने अगर P one डाल के ग्रेटर देन जीरो ऑब्टेन किया है तो Q one डाल के डेफिनेटली लेस देन जीरो आएगा, मतलब साइन अलग अलग आएगा। अगर अलग अलग साइड लाई करते हैं पॉइंट्स तो साइन भी अलग अलग आएगा। ए सिंपल सा यहाँ पे कंक्लूजन, ठीक है। इसको समझने के लिए हमने सारी चीजें कन्वीनियंटली ले ली हैं, बट अदरवाइज ये जो है बहुत ही सिंपल तरीके से सॉल्व हो जाता है अगर क्वेश्चन में देखा जाए तो। लेकिन इसके अंदर आप और भी तरीके से मूवमेंट कर सकते थे, ठीक है। यहां पर मूवमेंट आप अगर आप देखना चाह रहे हो तो आप हॉरिजॉन्टल मूवमेंट करके भी पता कर सकते हो कि यहां पर ये लॉजिक मैच कर रहा है या नहीं कर रहा, ठीक है। अगर मैं पी not के कंपैरिजन में राइट साइड मूव करता हूं, ठीक है, और let us से यहां पर मेरे पास एक पॉइंट मिलता है आर वन, तो आर वन के कोऑर्डिनेट में अब क्या चेंज होगा? अगर मैं हॉरिजॉन्टल मूव कर रहा हूं तो उसका वाई कोऑर्डिनेट चेंज नहीं होगा, तो आर वन के इसके अंदर हमारा जो वाई कोऑर्डिनेट होगा वो why not ही होगा, लेकिन एक्स कोऑर्डिनेट चेंज हो गया तो let us call it x one. तो आर वन का कोऑर्डिनेट हो गया x one comma y naught. अब आर वन का वैल्यू are one का वैल्यू अगर मैं डालता हूं किसके अंदर, लाइन की इक्वेशन में, तो क्या होगा?
क्योंकि आपने यहां पर why not change किया नहीं है तो ये बाद वाली दो टर्म्स तो सेम है, लेकिन आपने एक्स not की जगह एक्स वन डाल दिया है। अब एक्स वन बड़ा है कि छोटा है? एक्स वन बड़ा है, राइट हैंड साइड लाई कर रहा है, मतलब एक्स वन बड़ा है, ठीक है। तो इसका मतलब आर वन पॉइंट डाल के भी आपको कैसा रीजन मिल रहा है, पॉजिटिव वैल्यू मिल रही है। एक्स not why not डाल के एग्जैक्टली जीरो मिलता है, तो एक्स not की वैल्यू बढ़ा दोगे तो आपका आंसर भी बड़ा हो जाएगा, किससे, जो पहले आ रहा था, मतलब जीरो से बड़ा हो जाएगा। तो यहाँ पे फिर से मैं क्या लिख सकता हूं कि आपके पास लाइन की इक्वेशन में आर वन इनपुट जो है वो ग्रेटर देन वैल्यू जनरेट करेगा, ठीक है। लेकिन आप अगर लेफ्ट साइड में जाओगे, अगर आप लेफ्ट साइड में जाओगे तो let us say you get one more point, let us call it S one. S one का कोऑर्डिनेट कैसे हो सकता है, X two comma Y naught, Y का वैल्यू चेंज होने वाला नहीं है, ठीक है। तो अगर आप एस वन डालोगे तो होगा क्या, आपका पूरा इक्वेशन तो सेम ही रहेगा, why not की जगह why not ही आने वाला है, लेकिन एक्स not की जगह एक्स टू आ जाएगा, एक्स not की जगह एक्स टू आ जाएगा। तो क्योंकि एक्स टू की वैल्यू एक्स not से छोटी है तो ओवरऑल एक्सप्रेशन कैलकुलेशन के बाद में आपको छोटा मिलेगा। पहले मिल रहा था जीरो, अब छोटा मिलेगा, मतलब कैसा हो जाएगा, जीरो से छोटा, जीरो से छोटा मतलब कैसा हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा, ठीक है। तो लाइन के इक्वेशन में आपके पास एस वन इनपुट जो है वो नेगेटिव आउटपुट जनरेट करेगा। क्लियर हो रहा है? अब यहां पे आप कैसा भी मिक्स एंड मैच कर लो, आपको यहां पर बिल्कुल सही इंटरप्रिटेशन मिलने वाला है, ठीक है। जैसे कि ये दोनों पॉइंट्स है, ये दोनों पॉइंट्स जो हैं ये दोनों लाइन के रिस्पेक्ट में सेम साइड लाई करते हैं, तो इन दोनों के इनपुट से मुझे सेम साइन के आंसर मिलना चाहिए, मतलब या तो दोनों प्लस होना चाहिए या फिर दोनों माइनस होना चाहिए। तो एस वन और Q one, S one और क्यू वन दोनों दोनों नेगेटिव है, दोनों के दोनों निगेटिव है, बिल्कुल सही इंटरप्रिटेशन है हमारा, ठीक है, ऑलराइट। वैसे यहां पर तीन पॉइंट्स है मेरे पास, R one P one P two, R one P one P two जो है लाइन के रिस्पेक्ट में सेम साइड है, क्योंकि ये पॉइंट सेम साइड है तो ये वाले वैल्यूज इनपुट करने के बाद में मुझे सेम साइन के एक्सप्रेशंस मिलना चाहिए, सेम साइन के वैल्यूज मिलना चाहिए। जैसे कि यहां पर आपको दिखाई दे रहा है पी वन डालो, पी टू डालो, चाहे आर वन डालो, आपको यहां पर तीनों ही क्या जनरेट करके दे रहे हैं, पॉजिटिव वैल्यूज जनरेट करके दे रहे हैं, ठीक है। और आप मिक्स एंड मैच करना ही चाह रहे हो तो आप यहां पर ऐसा भी कर सकते हो, एस वन ले सकते हो और पी टू ले सकते हो। एस वन और पी टू, हमने यहाँ पे कोई लिंक नहीं था इनका, ठीक है, लेकिन अब एस वन और पी टू का डिस्कशन कर लेते हैं। एस वन और पी टू क्योंकि लाइन के अपोजिट साइड में लाया करते हैं तो इनके इनपुट से आपको अलग अलग साइन के एक्सप्रेशंस जनरेट होते हुए दिखना चाहिए, ठीक है। तो देख लेते हैं एक बार, पी टू डाल के आपके पास पॉजिटिव आ रहा है और एस वन डाल के आपके पास नेगेटिव आ रहा है, बिल्कुल सही चीज यहां पे मैच होते हुए दिख रही है हमें। आ रही बात समझ में? क्लियर हो रहा है? आप अगर what if you move diagonally from points, yes exactly Isha, तो मेरे ख्याल से अब वो कंफ्यूजन नहीं आना चाहिए बेटा, क्योंकि यहां पर हमने क्या डिस्कस कर लिया, हमने तो बेटा ये जनरल केस डिस्कस कर लिया ना, एस वन और पी टू वाला। हम स्टेप बाय स्टेप गए हैं ईशा, हम स्टेप बाय स्टेप गए हैं, ऐसा मान सकते हो आप, ठीक है, कि पहले मैं पी not से लेफ्ट हैंड साइड गया, एक बार पी not से ऊपर गया और फिर मैंने मेरे साइन चेंज साइन जो है वो मैच करके देखे, ठीक है। तो ये डायगोनली ही तो जा रहा हूं मैं, अगर मैं डायरेक्टली एस वन और पी टू को कंपेयर करना चाह रहा हूं तो आपके मतलब दिमाग में जो पिक्चर बना है समझ रहा हूं मैं, आप डायगोनली ही जाने की बात करें, यहाँ पे ग्रीन वाला जो जो मूवमेंट है वो डायगोनल मूवमेंट है, लेकिन क्या ये बात अभी यहाँ पे प्रूव होते हुए दिख रही है कि अगर ये दोनों अपोजिट साइड हैं तो इनका साइन अलग अलग आना चाहिए, बिल्कुल आ रहा है। एस वन जो है वो लेस देन जीरो दे रहा है, तो यहाँ पे पी टू जो है वो ग्रेटर देन जीरो दे रहा है। क्लियर हो गया? तो ये जो बेसिक आइडिया है ये बहुत ही सिंपल है, लेकिन तब भी अगर एक बार अच्छे से समझ में आ जाता है then you are very much okay with applying that in simple questions, ठीक है। तो एक बार क्वेश्चंस यहाँ पे करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको ध्यान क्या रखना है, अगर आपने पॉइंट्स इनपुट किए, अलग अलग साइन मिला तो अपोजिट साइड, सेम साइन मिला तो सेम साइड, है ना। कंक्लूजन बहुत ही आसान है। ऑलराइट, तो एक बार अप्लाई करके देखो, जल्दी से बताओ मुझे कि ये जो दो पॉइंट्स है minus three comma minus one and minus ten comma two with respect to the given line x plus three y plus seven equal to zero, same side lie करेंगे या अपोजिट साइड लाई करेंगे? इससे सिंपल क्वेश्चन हो नहीं सकता है, जल्दी ट्राई करो। ये जो दोनों पॉइंट्स हैं गिवन लाइन के रिस्पेक्ट में सेम साइड लाई करेंगे या अपोजिट साइड लाई करेंगे, कैसे कंक्लूड करेंगे इस चीज को? <coughs> पॉइंट डालो उसके अंदर, बताओ यहाँ पे पॉजिटिव आएगा निगेटिव आएगा। स्वाति डेफिनेटली बेटा, स्वाति आप अगर पूछ रहे हो कि वेक्टर्स आपको पढ़ना है, प्रोबेबिलिटी पढ़ना है, तो ये वाले टॉपिक्स तो होने ही वाले डिस्कस, है ना। तो सिलेबस तो बेटा कंप्लीट होगा ही, है ना, उसकी टेंशन आप मत लो। आप बस ज्वाइन करो और क्लासेस रेगुलरली अटेंड करना स्टार्ट करो। ओहो, सेम आंसर आ रहा है कुछ बच्चों का, कुछ बच्चों का अपोजिट भी आ रहा है, तो कैलकुलेशन में बस ऊपर नीचे हो रहा है इसका मतलब, ठीक है। पर ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, इसके अंदर कोई भी कैलकुलेशन मिस्टेक होना नहीं चाहिए, ठीक है। देखिए यहां पर क्या होने वाला है, आप अगर यहां पर लाइन यूज करते हो x plus three y plus seven, ठीक है, इसके अंदर आपको डालना है एक एक करके points, minus three comma minus one, एक बार डाल के देखते हैं कितना होगा। Minus three comma minus one अगर मैं इसके अंदर यूज करूंगा तो ये क्या बनाएगा, ये हो जाएगा माइनस थ्री, उसके बाद हो जाएगा plus three times of minus three, sorry minus one, alright, और साथ में दिया हुआ है प्लस सेवन, ठीक है। तो ये तो पॉजिटिव आंसर जनरेट कर रहा है, क्या ये पॉजिटिव आंसर जनरेट कर रहा है कि नहीं कर रहा है? Minus three comma minus one, ठीक है, ये आंसर मेरा आ रहा है पॉजिटिव। कितना आ रहा है एग्जैक्टली उससे मुझे कुछ खास मतलब नहीं है, लेकिन minus three comma minus one डाल के पॉजिटिव आ रहा है इतना मुझे पता है। उस लाइन के अंदर ऐसा करते हैं, अब एक बार अगला वाला पॉइंट डाल के देखते हैं, minus ten comma two, minus ten comma two अगर मैं डालूंगा इसके अंदर तो क्या हो जाएगा, माइनस टेन यहाँ डालो एक्स के प्लेस में, और आपके पास यहाँ पर टू है तो यहाँ टू डाल दो, और प्लस सेवन करके देखो कितना हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा माइनस टेन और वो हो रहा है सिक्स और सेवन, कितना हो जाएगा, इसको और अच्छे से बना लेते हैं थोड़ा, <coughs> क्या ये आपको माइनस टेन पॉजिटिव वैल्यू मिल रही है कि नहीं मिल रही है? अगर दोनों आपको पॉजिटिव वैल्यू मिल रही है तो ये क्या इंडिकेट कर रहा है कि आपके जो गिवन पॉइंट्स हैं वो लाइन के रिस्पेक्ट में सेम साइड लाई करेंगे। यही रिप्रेजेंट कर रहा है कि नहीं कर रहा है? ठीक है, ऑलराइट, चलो तो इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। ये तो बहुत ही सिंपल वाला क्वेश्चन था, इससे बेटर क्वेश्चन जो है आपको पहले आ चुका है प्रीवियस ईयर पेपर में, तो आपको ऐसे सिंपल कंसेप्ट्स को भी मिस आउट नहीं करना है बच्चों, ठीक है। तो दो हज़ार छह में एक क्वेश्चन आया था, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। ये वाला क्वेश्चन मैं आज आपको होमवर्क में दे रहा हूँ, ठीक है। सो ट्राई it out और इसका आंसर हम डिस्कस करेंगे, इसका सॉल्यूशन हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट क्लास में। आप मुझे इसका आंसर कमेंट्स में बता सकते हो आफ्टर the lecture ends, ठीक है। यहाँ पर क्या क्वेश्चन है, यहाँ पर आपके पास में ऐसा कुछ दिया हुआ है कि a comma a square, a comma a square जो है वो क्या कर रहा है, आपके एंगल के बीच में लाई कर रहा है, इनसाइड the angle. Angle कौन बना रहा है, y is equal to x by two एक लाइन है, y is equal to x by two line कैसी होगी बच्चों, y is equal to x by two line ऐसी कुछ होगी जिसका angle of inclination thirty degree है, तभी तो वन बाई टू स्लोप आएगा उसका, ठीक है, ऑलराइट। और दूसरी बात, अगली वाली लाइन क्या है, y is equal to three x, y is equal to three x कैसी होगी, जिसका स्लोप थ्री है। तो इनकी मदद से x greater than zero के सिनेरियो में आपके पास एक एंगल बन रहा है। ये जो एंगल बन रहा है आपका given point a comma a square इसके अंदर लाई करना चाहिए। अगर a comma A square इसके अंदर लाई करना चाहिए तो a की क्या क्या वैल्यूज हो सकती हैं, ऐसा ये क्वेश्चन है, ठीक है। a b c d में से कौन सी वैल्यूज हो सकती हैं, ठीक है, ऑलराइट। तो इसका आंसर हम डिस्कस करेंगे, इसका सॉल्यूशन हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट क्लास में। अभी आगे बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं हमारा next concept which is again related to point and line, ठीक है, again related to point and line. Alright, कुछ बच्चे यहाँ पर आंसर बता रहे हैं मुझे इसका, ऑलराइट, बहुत बढ़िया। तो अगर आपने पहले से सॉल्व किया है बहुत ही बढ़िया बात है, है ना। जिन्होंने सॉल्व नहीं किया उन्होंने एक बार इसको जरूर अटेम्प्ट करना चाहिए, बढ़िया क्वेश्चन है, ठीक है। यहाँ पर आपको पिछला वाला क्वेश्चन देख के लग रहा होगा कि ये तो क्या सिंपल कंसेप्ट है, इसके ऊपर तो क्वेश्चन करवाना भी नहीं चाहिए, नहीं, लेकिन इसके साथ में अगर कंसेप्ट आपको क्लियर है तो ऐसे क्वेश्चंस भी करते आना चाहिए, ठीक है, जो कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में पूछे जा रहे हैं। और बच्चों यहाँ पर आपने ये भी ध्यान देना चाहिए कि कई बार ऐसा होता है कि जो एडवांस में आए हुए क्वेश्चंस होते हैं वो काफ़ी सिमिलर कंसेप्ट के साथ में नंबर चेंज करके मेंस में आते हैं, ठीक है। तो आपके पास अगर अभी तक भी प्रीवियस ईयर फोर्टी इयर्स वाली बुक अगर नहीं है, फोर्टी फिफ्टी इयर्स जितनी भी आती है वो, ठीक है, वो अगर आपके पास नहीं है तो आपने ज़रूर बाय करना चाहिए। आपको हर चैप्टर कंप्लीट होने के बाद ये देखना चाहिए कि आपसे उन प्रीवियस ईयर के JEE के क्वेश्चंस बन रहे हैं कि नहीं बन रहे। Even if your target is to do mains, even if your target is JEE mains, you should always try advance के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस, ठीक है। There is a very high chance, very good chance कि उस टाइप के कंसेप्ट्स आपको मेंस में मिल सकते हैं आने वाले पेपर में। ऑलराइट, तो इसी के साथ बच्चों हम आगे बढ़ते हैं और समझते हैं यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मुलेस, है ना। अब ये फॉर्मुलेस तो बच्चों आपको बहुत ही अच्छे से याद होने चाहिए। यहाँ पर फिर से आपको ये देखना है कि हमारा टॉपिक क्या चल रहा है। हमारा टॉपिक चल रहा है पॉइंट एंड लाइन, ठीक है, पॉइंट एंड लाइन। हमारे पास में अगर एक लाइन गिवन है, हमारे पास में एक लाइन गिवन है और एक पॉइंट गिवन है, तो मैं यहां पर क्या क्या कर सकता हूं, ठीक है। तो सबसे पहली चीज जो है वो आप क्या निकाल सकते हो, डिस्टेंस निकाल सकते हो।
डिस्टेंस हमेशा कौन सा होता है? डिस्टेंस हमेशा परपेंडिकुलर डिस्टेंस होता है। यहां पे अगर किसी ने परपेंडिकुलर वर्ड यूज नहीं किया है तो भी आपको यहां पर परपेंडिकुलर डिस्टेंस ही मान के चलना है, ठीक है। ऑलराइट, तो यहां पर ये एक पहला कंसेप्ट है जो आपको सीखना है। इसका फॉर्मूला देखो क्या है, इसका फॉर्मूला है कि P से लेके M तक का परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना होगा, तो वो होता है मॉडुलस के अंदर, मॉडुलस भूलना नहीं है, ठीक है। मॉडुलस के अंदर a x one plus b y one plus c upon under root of a square plus b square. यहां पर ए बी सी क्या है, ए बी सी लाइन के अंदर जो कोएफिशिएंट्स है वही है, और एक्स वन वाई वन क्या है, जिस पॉइंट का डिस्टेंस निकालना है उस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स हैं, ठीक है। तो ये फॉर्मूला तो याद रखना बहुत ही आसान है, है कि नहीं। यहां पे क्योंकि आपके पास न्यूमरेटर में क्या दिख रहा है, ऐसा लग रहा है कि लाइन का इक्वेशन लिखा हुआ है, लाइन का इक्वेशन लिखा हुआ है, लेकिन x के प्लेस में एक्स वन और y के प्लेस में वाई वन हमने यूज कर लिया, और डिवीजन किससे हो रहा है, under root of a square plus b square से हो रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है ये तो डिटेल में जब हम डिस्कस करेंगे इसको तो ज्यादा समझ में आएगा, लेकिन most important is to remember this formula, क्योंकि ये डायरेक्टली आपको यूज होते हुए मिलेगा आने वाले क्वेश्चंस में, ठीक है। ऑलराइट, और सुनो यहाँ पे ध्यान से, दूसरी बात जो आपको बताना चाहिए पॉइंट और लाइन से related, that is foot of perpendicular. अगर आपके पास एक लाइन गिवन है और आप किसी पॉइंट से परपेंडिकुलर ड्रॉप देते हो तो कहीं ना कहीं किसी ना किसी पॉइंट एम पे जाके मिल रहा है, ऐसा मान के चलते हैं। तो क्या आप इस एम का कोऑर्डिनेट निकाल सकते हो? यस, निकाल सकते हैं। अगर आपको ये फॉर्मूला पता है तो डायरेक्टली निकाल सकते हो फुट ऑफ परपेंडिकुलर का कोऑर्डिनेट, ठीक है। और ये फॉर्मूला इसी तरीके से आपको याद करने की जरूरत है, ठीक है। अब फॉर्मूला फिर से समझ के देखते हैं, यहाँ पर कुछ आ, आसान सा है क्या याद करने के लिए। तो यहाँ पर ये काफी कुछ जो है पैरामेट्रिक जैसा ही दिख रहा है, काफी कुछ जो है अरेंजमेंट पैरामेट्रिक जैसा ही दिख रहा है, और ये आपको ज्यादा क्लियर होगा जब हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे ये आया कैसे फॉर्मूला, ठीक है। तो आपको पता चलेगा हाँ पैरामेट्रिक का यूज करके आया एक्चुअली, इसलिए ऐसा दिखना चाहिए जैसा ये दिख रहा है, ठीक है। और क्या है यहाँ पे formula, x minus x one upon a is equal to y minus y one upon b is equal to minus of a x one plus b y one plus c upon a square plus b square. ध्यान दो यहाँ पे अंडर रूट का साइन नहीं है, लेकिन पैरामेट्रिक में यहाँ पे कॉस थीटा साइन थीटा आता है, जबकि यहाँ पे ए और बी है, ठीक है। That is another change, लेकिन फॉर्मेट काफी कुछ वैसा ही है। एक्स वन वाई वन पता है आपको क्या है, जहां से मैं फुट ऑफ परपेंडिकुलर ड्रॉप करना चाह रहा हूं, और एक्स और वाई क्या है, एक्स और वाई एक्चुअली एम के कोऑर्डिनेट्स जो हमें फाइंड करना है, ठीक है। तो हम फर्स्ट और लास्ट को कंपेयर करेंगे, सेकंड और लास्ट को कंपेयर करेंगे, और एक्स और वाई डायरेक्टली इस फॉर्मूले का यूज करके निकाल लेंगे, जो क्या आएगा हमारा फुट ऑफ परपेंडिकुलर का वैल्यू निकल के आएगा। और एक लास्ट चीज जो आपको पता होना चाहिए इसी कॉम्बिनेशन के लिए, वो है इमेज का coordinate, image of point in line, ठीक है। आपके पास अगर एक पॉइंट गिवन है, आपके पास एक लाइन गिवन है, और आप इस लाइन को एज ए मिरर देखते हो, प्लेन मिरर देखते हो, तो आपको क्या मिलेगा, इसका एक इमेज मिलेगा, let's call it Q. तो इसका कोऑर्डिनेट अगर Q है तो वो आप Q coordinate कैसे निकाल सकते हो उसके फॉर्मूले में और फुट ऑफ परपेंडिकुलर के फॉर्मूले कोई खास डिफरेंस नहीं है, पूरा का पूरा अरेंजमेंट सेम है। बस आप क्या नोटिस करोगे, यहां पे माइनस के बाद में एक्स्ट्रा टू लिखा हुआ है, माइनस के बाद में एक्स्ट्रा टू लिखा हुआ है, बस इतना ही चेंज है, बाकी पूरा फॉर्मूला सेम है, समझ रहे हो। लेकिन अगर आपने एक्स्ट्रा टू यूज कर लिया है तो एक्स और वाई की अब जो आंसर्स निकल के आएंगे वो क्या रहेंगे, आपके इमेज के कोऑर्डिनेट्स रहेंगे। क्लियर है?
ये जो तीन चीजें हैं, ये तीन चीजें आपको बाय हार्ट करनी है सबसे पहले तो, ठीक है। ये चीजें आपको पता होना चाहिए, लेकिन बाय हार्ट करने में मजा तब आएगा जब हम एक्चुअली ये देख लेंगे कि ऐसा क्यों हो रहा है, ठीक है। तो let us try to understand कि ये फॉर्मुलेस एक्चुअली इस तरह से बने क्यों, ठीक है। तो उसके लिए क्या करेंगे, बेसिक से फिगर से स्टार्ट करते हैं। आपके पास एक लाइन है, आपके पास एक पॉइंट है, पॉइंट पी जो है वो एक्स वन वाई वन है। आपको यहाँ पर let us से डिस्टेंस निकालना है, तो आपने यहाँ पर इसका नाम एम दिया और जो डिस्टेंस है उसका नाम आपने डी रख दिया थोड़ी देर के लिए, है ना, ऐसा कुछ कर रहे हैं हम यहाँ पे। अब यहाँ पर पैरामीट्रिक अगर आपको पहला वाला क्वेश्चन समझ में आया था तो आपको काफी आसानी से यहाँ पे बातें आगे समझ में आने लग जाएंगी, ठीक है। तो देखो यहाँ पर आप कैसे हम कैलकुलेशन स्टार्ट कर रहे हैं। मैं ये मान रहा हूं कि मेरा लाइन का इक्वेशन क्या है जो दिया हुआ है, a x plus b y plus c is equal to zero. तो लाइन का स्लोप जल्दी से देख के बता सकते हो कितना हो जाएगा। ये जो गिवन लाइन है, गिवन लाइन है क्वेश्चन में, उसका स्लोप हो जाएगा आपके पास में minus a upon b, clear है, माइनस ए अपॉन बी। और अगर आपको परपेंडिकुलर पीएम का स्लोप निकालना है तो स्लोप ऑफ पीएम कितना हो जाएगा, क्योंकि वो परपेंडिकुलर है तो इसका रेसिप्रोकल करो और साइन चेंज करो तो ये हो जाएगा बी अपॉन ए। तो स्लोप ऑफ पीएम मेरे पास बी अपॉन ए हो गया। अब मैं यहां पर स्टार्ट करना चाह रहा हूं कैलकुलेशन मेरा। यहां पर जो कैलकुलेशन है उसके लिए मैं मान रहा हूं कि मेरा जो पीएम का एंगल ऑफ इंक्लिनेशन है वो थीटा है। एंगल ऑफ इंक्लिनेशन की जरूरत क्यों पड़ने वाली है मुझे, ऑल्दो मेरे पास स्लोप है लेकिन मैं एक एक्स्ट्रा क्वांटिटी यहां पे इमेजिन कर रहा हूं which is theta, ठीक है, क्योंकि मैं यहां पे यूज करना चाह रहा हूं पैरामेट्रिक इक्वेशन ऑफ लाइन, ठीक है। क्या यूज करना चाह रहे हैं, पैरामेट्रिक इक्वेशन ऑफ लाइन यहां पे यूज करना चाह रहे हैं। तो मैं लिखना चाह रहा हूं पीएम का parametric equation, equation of P M, ठीक है। कैसे आएगा, x minus x one, कहां से स्टार्ट कर रहे हैं, एक्स वन वाई वन से स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो क्या बनेगा आपके पास यहां पे, x minus x one upon cos theta, क्योंकि मैंने थीटा मान लिया है, is equal to y minus y one upon sine theta is equal to d। क्यों? क्योंकि मैं d distance नीचे आके एक पॉइंट m find करने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। अच्छा, तो यहां पर अगर मैं कोऑर्डिनेट ऑफ m लिखना चाहूंगा तो m का कोऑर्डिनेट कितना बनेगा देखें जरा। यहां से जो x और y निकल के आएंगे क्या वो m के ही कोऑर्डिनेट्स होंगे? यस, m के ही कोऑर्डिनेट्स होंगे, क्योंकि मैंने यहां पर थीटा वाली जो लाइन है, थीटा इंक्लिनेशन वाली जो लाइन है, उसके ऊपर चलना स्टार्ट किया है। कहां से चलना स्टार्ट किया है, एक्स वन वाई वन से चलना स्टार्ट किया है। कितने दूर गया हूं, डी डिस्टेंस पे गया हूं। तो अगर फिगर को देखा जाए तो क्या मिलेगा फिर मुझे, m का कोऑर्डिनेट मिलेगा, ठीक है। इसका मतलब यहां से जो एक्स और वाई निकल के आने वाले हैं वो m के कोऑर्डिनेट्स ही हैं। तो आपके पास m के कोऑर्डिनेट कितने आएंगे, यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करके फर्स्ट और लास्ट को कंपेयर करो, आपके पास आएगा यहाँ पे m का coordinate d cos theta plus x one comma d sine theta plus y one, ये आपका m का कोऑर्डिनेट है। लेकिन m के कोऑर्डिनेट में अच्छी बात क्या है, m के कोऑर्डिनेट में अच्छी बात यह है कि वो गिवन लाइन के ऊपर लाई करता है, मतलब गिवन लाइन की इक्वेशन में वो सेटिस्फाई करेगा। तो गिवन लाइन की इक्वेशन में अगर आप इसको डालोगे तो देखो कितना बढ़िया आपके पास एक्सप्रेशन बनने वाला है। आपके पास आएगा a into x, x का वैल्यू कितना है, ये वाला वैल्यू आपका d cos theta plus x one plus आपके पास में b के साथ में कितना है, b के साथ में है y, y का वैल्यू यहां से उठा लो which is d sine theta plus y one, और साथ में क्या लिखा है आपके पास में c is equal to zero. अब यहां पर सबसे पहले मैं यहां पे d का वैल्यू कैलकुलेट करना चाह रहा हूं, जैसे हमने पहले वाले क्वेश्चंस में आर वन और are to के वैल्यूज कैलकुलेट करी थी, ठीक है। तो यहां से d का वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, d वाले टर्म्स को कंबाइन करना पड़ेगा। तो आपके पास d के साथ में यहां से कितना आ रहा है a cos theta, और d के साथ में वहां से कितना आ रहा है b sin theta, clear है। और बची हुई टर्म्स क्या क्या है आपके पास में, a x one plus b y one plus c, ये सारी चीजें अगर मैं राइट हैंड साइड में ले जाऊंगा तो कितना हो जाएगा, minus times of a x one plus b y one plus c. तो यहाँ पे d का आंसर निकल चुका है हमारा minus times of a x one plus b y one plus c, division में आ रहा है a cos theta plus b sine theta. अब ये एक्सप्रेशन हम d के लिए याद रख सकते हैं, लेकिन इसमें थोड़ी बहुत चीजें दिक्कत देने वाली है, तो उनको और अच्छे से चेंज करते हैं ताकि मुझे d का एक अच्छा सा फॉर्मूला मिल पाए। D का फॉर्मूला ऑलरेडी हमने देख लिया है, वहां तक हम पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। अब यहां पर ये बताओ कि अगर मैंने यहां पर इस लाइन का इंक्लिनेशन थीटा माना है और इस लाइन का स्लोप ऑलरेडी मुझे b by ए पता है, तो मेरे पास क्या रिलेशन है ऑलरेडी, मेरे पास ऑलरेडी जो रिलेशन एग्जिस्ट करता है that is tan theta is equal to b upon a, है ना, क्योंकि tan theta क्या होता है, स्लोप, स्लोप किसके बराबर है, b upon ए के बराबर है। अगर tan theta b upon a के बराबर है तो यहां पर मैं ट्रायंगल बना सकता हूं क्या? अगर मैं यहां पे एक ट्रायंगल बनाऊंगा उससे फायदा क्या होगा, मुझे यहां पे cos theta और sin theta का वैल्यू a और b के टर्म्स में लिखते आ जाएगा, ठीक है। तो देखें यहां पर क्या होगा, यहां पर आपके पास tan theta का वैल्यू आ रहा है b, नीचे आ रहा है a, और ये अंडर रूट के अंदर जा रहा है a square plus b square, ठीक है। तो cos theta का वैल्यू कितना हो रहा है बच्चों, cos theta हो जाएगा a upon under root of a square plus b square, a upon under root of a square plus b square. तो a साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा तो कितना हो जाएगा a square upon under root of a square plus b square. और वैसे sin theta देखो इस ट्रायंगल से कितना हो रहा है, sin theta हो जाएगा b upon under root of a square plus b square. वो अगर आप यहाँ पर सब्स्टिट्यूट करते हो तो कितना हो जाएगा, b के साथ मल्टीप्लीकेशन के बाद में b square upon under root of a square plus b square, ठीक है। Now we are getting something. यहाँ पे अगर मैं cos theta sin theta के वैल्यू सब्स्टिट्यूट करता हूं तो मेरे पास d का जो आंसर आ रहा है that is minus of a x one plus b y one plus c upon a square upon under root of a square plus b square and plus b square upon under root of a square plus b square, ठीक है। ऑलराइट, तो इसको अगर मुझे कैलकुलेट करना है तो यहाँ पे डिनोमिनेटर तो ऑलरेडी सेम है, तो मैं ऊपर ऐड कर सकता हूं। तो ऊपर आ गया a square plus b square, नीचे लिखा हुआ है under root of a square plus b square. Cancellation के बाद क्या बचेगा, d का वैल्यू आपका d हो जाएगा minus of a x one plus b y one plus c, denominator में आएगा under root of a square plus b square. Clear हो रहा है?
लेकिन अब यहाँ पे एक्स्ट्रा माइनस का साइन आ रहा है which I don't want to include, क्योंकि अगर कोई मुझसे पूछ रहा है कि ये पॉइंट कितना दूर है तो मुझे इससे फर्क नहीं पड़ रहा कि लाइन तक पहुंचने के लिए मुझे नीचे आने की जरूरत है या लाइन तक पहुंचने के लिए मुझे ऊपर जाने की जरूरत है। एग्जैक्ट फिगर तो मुझे पता ही नहीं है क्योंकि अभी तो मैं वेरिएबल के फॉर्मेट में चीजें सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है। मुझे a x plus b y plus c का वैल्यू भी नहीं पता कितना है और मुझे एक्स वन वाई वन भी एग्जैक्टली नहीं पता कितना है, ठीक है। So what do I want to do, मैं यहां पर क्या देखना चाह रहा हूं कि एग्जैक्ट डिस्टेंस कितना है। अब डिस्टेंस जो है, डिस्टेंस तो हमेशा पॉजिटिव रहने वाला है ना, तो ये एक्सप्रेशन हमारे पास ऑलरेडी बहुत अच्छा आ चुका है। अगर कोई मुझसे परपेंडिकुलर डिस्टेंस पी एम अब पूछने की कोशिश करेगा तो मैं इसका मॉड वाला आंसर उसको रिपोर्ट करूंगा। मुझे नेगेटिव साइन से कुछ खास मतलब नहीं है और कभी भी नहीं रखना है, इसलिए मॉड के साथ में हम फॉर्मूला इसको याद रखेंगे। कितना याद रखेंगे, a x one plus b y one plus c upon under root के अंदर a square plus b square, ठीक है। ये हमारा हो गया पहला फॉर्मूला जिसका हमने अंडरस्टैंडिंग पूरी तरह से ले लिया है। तो I hope अब ये फॉर्मूला याद करने में आपको कभी भी झिझक नहीं होना चाहिए, ठीक है। ऑलराइट, इसी के अंदर आप क्या कर सकते थे, अगर आप यहां पर ऑलरेडी डी का वैल्यू निकाल चुके हो तो क्या यहां पर अब फुट ऑफ परपेंडिकुलर निकालना कोई बड़ी बात है क्या? फुट ऑफ परपेंडिकुलर क्या है, ये है। फुट ऑफ परपेंडिकुलर अगर आपको निकालना है तो वो तो एम ही तो है, आपका जो एम का कोऑर्डिनेट है वही तो फुट ऑफ परपेंडिकुलर है, और एम का कोऑर्डिनेट निकालने के लिए आपने ऑलरेडी रेड वाली इक्वेशन लिखी हुई है। इस रेड वाली इक्वेशन में अगर आप d का वैल्यू डाल दोगे जो आप निकाल चुके हो ऑलरेडी, अगर आप यहाँ पे d का वैल्यू डाल दोगे, ठीक है, आप यहाँ पे कॉस थीटा और साइन थीटा का भी वैल्यू निकाल चुके हो, वो भी अगर यहाँ पे डाल दोगे तो आपके पास जो एक फॉर्मूला जनरेट होगा वो एग्जैक्टली यही फॉर्मूला होगा जो यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है। सेकंड कैसे होगा डेरिवेशन समझ में आ रहा है सबको? क्या करेंगे यहाँ पर, इस फॉर्मूले तक पहुंचने के लिए ये जो आपके पास रेड वाली इक्वेशन है, ठीक है, इसके अंदर क्या करना है आपको, दो चीजें करना है। पहली चीज ये करनी है कि d का वैल्यू अगले वाले पेज पे जो निकला है ये वाला वैल्यू। अब यहाँ पे ध्यान दो बच्चों, ये पीएम का वैल्यू यूज करने के लिए नहीं बोल रहा हूं मैं, मैं d का एक्चुअल वैल्यू यूज करने के लिए बोल रहा हूं। पीएम तो हमारा एक रिक्वायर्ड आंसर है, d एक इंटरमीडिएट वैल्यू जो आपको कहां यूज करनी है, यहां पर यूज करनी है। नेगेटिव साइन इसके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, लेकिन कॉस थीटा साइन थीटा भी अगर आप यहाँ पे डिवाइड करके सिंप्लीफाई करोगे तो आपके पास बढ़िया सा फॉर्मूला बनेगा जो आपको याद करना है। दूसरी बात, अगर आपको यहाँ पे इमेज का कोऑर्डिनेट निकालना है तो आपको क्या चेंज करना होगा। अगर मुझे इमेज का कोऑर्डिनेट निकालना है तो मैं क्या बोलूंगा, instead of going distance d I should go a distance two d to get the point. D के प्लेस में अगर मैं टू डी डिस्टेंस आगे चला जाऊंगा उसी डायरेक्शन में तो मुझे इमेज मिलना चाहिए, ठीक है। तो यहां पे इसीलिए आपको क्या दिख रहा है, एक्स्ट्रा टू मल्टीप्लाई किया हुआ दिख रहा है। मैं अगर m का कोऑर्डिनेट निकालना चाह रहा हूं तो मैं d distance पे जाऊंगा, लेकिन अगर मैं इमेज का कोऑर्डिनेट q निकालना चाह रहा हूं तो मैं टू डी डिस्टेंस पे जाऊंगा। तो आपको फिर से सेम रेड लाइन का ही इक्वेशन लिखना है, लेकिन d के प्लेस में टू डी यूज करो तो आपके पास कौन सा फॉर्मूला आ जाएगा, इमेज का फॉर्मूला आ जाएगा, ठीक है। Alright, so with that note I think यहां पर हमने काफी डिस्कशन कंप्लीट किया है हमारा। ये तीनों फॉर्मूलेज बच्चों कल के लेक्चर के पहले अच्छे से याद कर लेना, और जो हमने यहाँ पर एक क्वेश्चन होमवर्क में दिया है उसको भी अच्छे से अटेम्प्ट कर लेना, जो हम नेक्स्ट क्लास में इसका डिस्कशन कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। ऑलराइट, तो बच्चों आज के लिए इतना ही, लेकिन Uh, अगर आपको हमसे और ज़्यादा पढ़ना है, ठीक है, अगर आपसे uh, हमारी टीम से आपको और ज़्यादा पढ़ना है, you should definitely connect with us on Unacademy Plus. और काफ़ी सारे बच्चे मैं देख रहा हूँ कि हमें ज्वाइन करना चाह रहे हैं, uh, लेकिन उनको कहीं पर भी अगर दिक्कत आ रही है, they can definitely comment in the video section, ताकि हमें पता चले कि आपको क्या दिक्कतें आ रही है, उनको हम सॉल्व करके आपको फर्दर हेल्प कर सकते हैं अनअकैडमी प्लस ज्वाइन करने में। और जो बच्चे ज्वाइन कर चुके हैं उनका फीडबैक काफ़ी अच्छा लग रहा है हमें, तो I hope यहाँ पर आप सब भी ज्वाइन करना चाह रहे होंगे। अगर कोई यहाँ पर नया है तो I hope यहाँ पर उसको पता है कि उसको ज्वाइन कैसे करते हैं, ठीक है। अगर आप ज्वाइन करना चाह रहे हो, you should definitely use J E E live code, जो हमारी टीम का कोड है। It actually tells us, ठीक है, कि यहाँ पर कौन से बच्चे हैं जो ऑलरेडी हमारे यूट्यूब के स्टूडेंट्स हैं और हमसे और ज़्यादा पढ़ने के लिए प्लस पर आ रहे हैं, ठीक है। अगर आपको uh, प्लस के बारे में और इन्फॉर्मेशन चाहिए, you can definitely see in the description, जहां पर आपके पास में एक बढ़िया सा वीडियो है जिसके अंदर नमो सर ने और पारस सर ने आपको बताया कि प्लस के क्या क्या एडवांटेजेस है, ठीक है। Alright, so with that we also have a special guest in our session here.
Instead I was watching the session और uh, Sameer sir ने एक होमवर्क भी दिया था। I mean I have lost touch but I I solved that problem.
Yes,
वो a a a comma a square वाला मैंने कैसे किया मैं बताऊं?
is it? <laughs> Yes, हाँ बताओ।
मैंने पैराबोला से किया। मैंने दो लाइंस पे y is equal to x square parabola बनाया और मैंने दो पॉइंट्स निकाल लिए, मैंने बोला इसके बीच में ही होगा।
Okay, that is nice. हाँ, Okay, that is nice.
But I also knew the other one, वो जो वेवी कर्व से होता है ना, ए, ए और ए स्क्वायर डाल के।
<laughs> तो हम्म यस, ओके, तो नमो sir ने मेथड टू भी आपको यहाँ पे हिंट दी है थोड़ी सी, try using that method also to get to that particular answer, ठीक है।
I somehow like the
ए बी सी डी में से आपका क्या आंसर आया, you can let us know in the comments, ठीक है। ऑलराइट, चलो तो I hope Namo sir, या
but that question was awesome. मतलब I I mean I always loved math and the visual way of doing it. मैं थोड़ा जनरली डिफरेंट करता था, मतलब but obviously guys you should know all the methods.
या या <laughs> पर uh, नमो सर के मेथड जो है डेफिनेटली काफ़ी बाकी टीचर से अलग होते हैं।
<laughs>
तो आपको अगर कहीं भी अगर ऐसा लगता है कि यार फिजिक्स में कोई क्वेश्चन बहुत लेंदी हो रहा है, do throw it out to Namo sir, वो डेफिनेटली उसका कोई ना कोई बढ़िया सा सॉल्यूशन निकाल के आपको पक्के से देंगे, ठीक है। ऑलराइट, चलो तो with that note we will end our lecture here. Hope to see you in our next lecture and learn some awesome concepts even then, ठीक है। चलो take care, bye bye, good night.
Okay bye. और बच्चों लाइक जरूर कर देना। I think we are having oh my god four hundred and five likes already. चलो take care, good night and revise करते रहना सारे लेक्चर्स, सारी प्लेलिस्ट में सारे सब कुछ इन प्लेस है, ठीक है।
Yeah definitely, चलो that's it, bye bye.